हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं DCM JEE 2022। इसमें आपके टोटल 48 पेपर्स होने हैं, हर सब्जेक्ट के 16 पेपर। पहला पेपर जो है हमारा फिजिक्स का पेपर है, जिसमें हम टॉपिक कवर करने वाले हैं vector, 1D, 2D and relative motion. तो JEE की प्रिपरेशन में पूरे आपके कंसेप्ट को स्ट्रांगली रिवाइज करवाने के लिए CLC का एक और प्रयास, जिसमें आपकी जितनी भी अब कहीं भी लूप होल अगर आपकी तैयारी में है तो सारे यहाँ से अब रिकवर हो जाएंगे और आपको यहाँ से काफी अच्छी प्रिपरेशन मिलने वाली है। ओके बच्चों, शुरुआत करते हैं पार्ट 1 JEE मेंस। इसमें अपना सेक्शन ए, जिसमें हम बात करने वाले सिंगल चॉइस क्वेश्चन की। सबसे पहला question, velocity v and displacement r of a body को रिलेट किया गया है इस इक्वेशन से, तो आपको बताना है वेलोसिटी एक सेकंड बाद क्या होगी। ठीक है, तो देखो सबसे पहले इसमें हम जो इक्वेशन गिवन है v square equals to k r, तो v को हम लिख सकते हैं रूट के आर, तो v को हम लिखेंगे d r by d t is root of k root of r, तो ये हो जाएगा d r by root of r root of k d t. जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे, ओके, और यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है इनिशियल टी टाइम पे, तो जीरो से लेके आर तक और ये जीरो से टी तक, तो आपका ये क्या जाएगा आर की पावर वन बाई टू और टू रूट आर, इसमें लिमिट डालोगे जीरो से आर रूट की टी, तो फाइनली आएगा two root r is root k t. तो इसको सॉल्व करने पे आर क्या हो जाएगा आपके पास k t square by four. अब जब आर आ गया इसके बाद आप वेलोसिटी कैसे निकालेंगे, d r by d t. जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कितना आएगा two k t by four. Okay, तो ये आएगा के टी बाई टू। अब टाइम इक्वल्स टू वन पे वेलोसिटी पूछा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा के बाई टू वन, तो ये आ रहा है के बाई टू। अब ऑप्शन मैच करेंगे तो क्या आएगा, आर तो आना नहीं चाहिए, इसका मतलब इसको आप लिख दो आर की पावर जीरो। तो आपका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा इसका, थर्ड ऑप्शन करेक्ट। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये पहला क्वेश्चन जिसमें आपको बेसिक कंसेप्ट जो डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के होते हैं काम में लेने हैं मोशन के केस में। ओके बेटा, नोट करें इसको। आगे बढ़ते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। इसमें आपको बोला है कि तीन पर्सन है जो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर्स पे हैं, वो इस तरह से चलना शुरू करते हैं कि पहला पर्सन दूसरे वाले का पीछा कर रहा है, जैसे ये पर्सन है, ये एक पर्सन और ये, तो ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है और ये इधर जा रहा है, लेकिन ये हमेशा ट्रायंगल की साइड पे नहीं चलेंगे। जैसे ये थोड़ा सा आगे आएगा ये अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगा, क्योंकि ए को इस कॉर्नर पे नहीं जाना है, ए को इस पर्सन का पीछा करना है। तो इसका मतलब ये कुछ टाइम बाद इसको फॉलो करते हुए, वो उसको फॉलो करते हुए, इसको फॉलो करते हुए यहाँ पे सेंटर्स पे आके मिल जाएंगे। अब आपसे पूछा है कि इसमें जब ये इस तरह से इस कर्व्ड पाथ पे जब चल रहे हैं तो कितना डिस्टेंस ये कवर करेंगे। तो सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा कि इनको मिलने का टाइम कितना लगेगा। तो देखो इनकी जो वेलोसिटीज इक्वल है ना, वो वेलोसिटी इक्वल होने की वजह से क्या होगा, जब आप किसी भी इंस्टेंट पे इनकी पोजीशंस को अगर ज्वाइन करोगे तो हमेशा क्या बनेगा, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा। मान लो टी टाइम बाद आप इनकी पोजीशन को ज्वाइन करते हो इस तरह से, तो वो हमेशा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ही बनाएंगे हर इंस्टेंट पे, है ना। और जैसे जैसे पास आते जाएंगे ट्रायंगल जो है वो छोटा होता जाएगा और यहाँ पर आके तीनों मिल जाएंगे। तो इस केस में अगर आप रिलेटिव मोशन का कंसेप्ट लो काम में, तो देखो इसकी वेलोसिटी v और जो इसकी वेलोसिटी v है, इसका केवल एक कंपोनेंट कौन सा वाला बेटा, v cos 60, यही तो इनको मिलाने का काम कर रहा है। हमेशा इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेंगे, मतलब हमेशा रिलेटिव वेलोसिटी यही रहेगी उस लाइन को कम करने वाली। जब ए और बी मिल जाएंगे, शुरुआत में देखो इनका सेपरेशन कितना है एल, जब ये दोनों मिल जाएंगे तो सेपरेशन हो जाएगा जीरो, और उसको जीरो करने वाली रिलेटिव वेलोसिटी हर इंस्टेंट पे यही रहेगी v plus v cos sixty by two. तो यहां पे आप सिंपल सा अब रिलेटिव में इक्वेशन लिखते हैं, S relative is U relative into T. कितना रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट कवर किया इन्होंने, एल के बराबर। मान लो ए को बी के रिलेटिव जब ए और बी मिलेंगे तो रिलेटिव जो डिस्प्लेसमेंट है वो एल होगा ना, उनका एल सेपरेशन जीरो हो जाएगा। वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v plus v cos sixty into T. तो L v plus v by two is, तो टी कितना हो जाएगा two L upon three V. ये तो वो टाइम है जिसके बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे। अब इसमें आपको बताना है कि कितना ये डिस्टेंस कवर करेंगे। तो देखो जितने टाइम तक ये मिलेंगे तब तक ए अपनी कांस्टेंट स्पीड v से चलता रहा, तो distance covered by any one person A B C कोई सा भी हो, क्या आएगा, टाइम इनटू स्पीड। टाइम कितना है two L upon three V into V, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा टू एल बाई थ्री। तो अपना ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? उसके बाद आते हैं हम थर्ड क्वेश्चन पे, नोट करें बेटा इसको। ओके, थर्ड क्वेश्चन में आपको A B C D F एक रेगुलर हेक्सागन दिया हुआ है और आपको एक इक्वेशन में वैल्यू बतानी ए ओ की टर्म्स में। तो देखो यहाँ पे क्या क्या दिया आपको, A B, A C, D A, A और एफ। देखो ए से बी ये हो गया, ए से एफ ये हो गया, एक है आपके पास ए से सी ये, एक ए से ई, लेकिन डी से ए है, ध्यान रखना पांचवा ये जो डी ए है ना ये ऐसे उल्टा आएगा, ठीक है। चलो देखते हैं अपन, जो ए बी और ए एफ है उसका रिजल्टेंट तो इधर आएगा ए से डी की तरफ, ए सी और ए ई है उसका रिजल्टेंट भी किधर आएगा, ए से डी की तरफ। तो सबसे पहले A B plus A F को सॉल्व कर लेता हूं मैं, है ना। तो ये देखो, ये मान लो लेंथ एल के वेक्टर है, तो कितना आएगा two L cos one twenty by two, कितना हो जाएगा एल के बराबर। एल मतलब साइड लेंथ, और साइड लेंथ ए ओ के इक्वल होती है ना, तो इनका तो आ जाएगा आंसर ए ओ, और इसकी डायरेक्शन क्या आएगी, ए से ओ की तरफ, ठीक है। इसी तरह से आप जब ए से सी और ए से ई का एडिशन बताओगे तो क्या बताओगे, देखो ए से सी की लेंथ होती है रूट थ्री एल, है ना, तो two root three L cos sixty by two. देखो इन दोनों के बीच में जो ये एंगल है ना ये सिक्सटी बनेगा, ये जो एंगल बना था वो कितना था वन ट्वेंटी, है ना, तो ये कितना हो जाएगा बेटा इसमें रूट थ्री बाई टू से ये कितना हो जाएगा थ्री एल, और वेक्टर की डायरेक्शन आएगी ए से ओ, है ना। देखो ये कितना आ रहा है मेरे पास फोर एल, है ना, तो इसका मतलब डीए को हटा के बाकी चारों को जोड़ूंगा, मतलब मैं अगर इसको जोड़ता हूं A B plus A C plus A E plus A F, ये मिलके कितना आएगा फोर ए ओ, वेक्टर आ गया। ए ओ की जो लेंथ है वो भी साइड लेंथ जितनी होगी। अब ये तो आएगा फोर ए ओ, लेकिन जो डी ए है उसको मैं ऐसे लिख सकता हूं माइनस ऑफ ए डी, और ये ए डी कितना होता है ट्वाइस ऑफ ए ओ। तो जब मैं इसको और प्लस करूंगा तो ओवरऑल इस पूरी इक्वेशन की वैल्यू क्या आएगी अब मेरे पास देखना, ये आएगा four A O minus twice of A O, कितना होगा बेटा टू ए ओ। सेकंड ऑप्शन मेरा करेक्ट आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये अच्छा क्वेश्चन था। अगर यहां पे डी ए के बजाय ए डी होता है ना तो आपका आंसर सिक्स ए ओ बनता, ठीक है। कई लोगों ने हो सकता है यहाँ मिस्टेक की हो, सिक्स ए ओ उनको याद रह गया, उन्होंने सिक्स ए ओ टाइप लिख दिया हो, तो ध्यान रखना ए डी होता तो सिक्स ए होता, डी ए है इसका मतलब टू ए ओ है। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं फोर्थ पे। फोर्थ में आपको यहाँ पे दो फोर्स F1 F2 है, है ना, और one force is four times other force and resultant is equal to greater force, है ना। तो इसका मतलब एक फोर्स F1 को F मान लिया, है ना, F2 को फोर एफ, और इनका जो रिजल्टेंट आ रहा है वो रिजल्टेंट भी कितना आ रहा है, एफ टू के जितने आ रहा है, यानी कि फोर एफ आ रहा है। तो देखो रिजल्टेंट आर क्या होता है, A square plus B square plus two A B cos theta. तो आर की जगह आएगा four F square F square four F square plus two F four F cos theta. तो ये तो कट जाएगा, तो आपके पास क्या जाएगा, F square upon eight F square cos theta. तो इसका मतलब अपने पास आंसर आएगा थीटा इक्वल्स टू माइनस में cos inverse, cos inverse minus one by eight. Fourth option इसका करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ का। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? आगे बढ़ते हैं इसमें। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको एक स्पीड दी हुई है पार्टिकल की और इसमें आपको x बराबर टू पे एक्सेलरेशन पूछा है। तो सिंपल सी बात है बेटा, एक्सेलरेशन होता है v dv by dx। तो वेलोसिटी तो सिंपल five plus four x given है, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो देखो फाइव तो कांस्टेंट है, है ना, four x four plus one, इसको आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो फाइव फोर प्लस एक्स की पावर माइनस वन। तो डिफरेंशिएशन करोगे dv by D x तो क्या आ जाएगा, five as it is minus one as it is, four plus x की पावर माइनस टू, ये तो पावर का डिफरेंशिएशन, फिर फोर का हो जाएगा जीरो और एक्स का वन, तो आपका ये आंसर बनेगा फोर प्लस एक्स डिफरेंशिएशन। इस वैल्यू को मैं डायरेक्ट यहीं लिख देता हूं। अब यहाँ वैल्यू डाल दो, ये एक्सेलरेशन आ गया, acceleration at x equals to two, x equals to two के लिए आप सॉल्व करोगे तो five upon four plus two minus का five upon four plus two square, तो कितना हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स इंटू सिक्स, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स इंटू सिक्स यानी कि टू वन सिक्स, तो टू वन सिक्स माइनस में आएगा ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स होता है तो पॉइंट वन आता है ना, तो इसका मतलब ये आ जाएगा माइनस में थोड़ा सा पॉइंट वन से ऊपर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन मेरा करेक्ट है इसका फिफ्थ का। ओके बेटा, सिंपल क्वेश्चन था ये। आगे बढ़ते हैं बच्चों सेवंथ क्वेश्चन में। सेवंथ क्वेश्चन में पार्टिकल ए और बी जो है वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहे हैं एक्स और वाई एक्सिस में, है ना। तो आपको बताना है कि इनका सेपरेशन कैसा होगा। देखो ए और बी जो है ना वो इस तरह से है, हमें पता है कि जो इनका सेपरेशन है, है ना, इसको कम करने वाली वेलोसिटी जो है, है ना, मान लो सेम भी हो या अनइक्वल भी हो, है ना, तो इस केस में ये v। अब इनके बीच का जो सेपरेशन है d, उसको कम करने का काम कौन करेगा? जो इनकी वेलोसिटीज के कंपोनेंट होंगे वो। तो इसका मतलब जो इनका रिलेटिव सेपरेशन जो है, देखो इनकी डिस्टेंसेस अलग अलग है ना ओरिजिन से, तो इसका मतलब क्या होगा, कुछ टाइम तक तो इनकी वेलोसिटी जो है वो कम होगी, है ना। जैसे मैं इसकी यहाँ पे डिस्टेंस की बात करता हूं, मान लो ये x है और ये है y, ठीक है। तो किसी भी टाइम पे जो इनका सेपरेशन रहेगा, है ना, मान लो किसी टाइम पे ये a यहाँ पे है और b यहाँ पे, ठीक है, t time बाद, तो इसने जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया होगा, है ना, एस एक्स ये इसका डिस्प्लेसमेंट और एस वाई ये इसका डिस्प्लेसमेंट, उसमें से एक्स और वाई को माइनस कर दो, है ना, क्योंकि आपको सेपरेशन तो ये वाले ही बताना है ना, ठीक है। तो इसका मतलब इनका सेपरेशन क्या जाएगा, ये आएगा d equals to S x minus x square plus S y minus y square. अब एस एक्स क्या हो जाएगा, इसका डिस्प्लेसमेंट v into T minus का x square, v into t minus का वाई स्क्वायर, ये इनका सेपरेशन। अब देखो सेपरेशन जो है वो टाइम के स्क्वायर पे डिपेंडेंसी आ रही है ना, लेकिन इसमें क्या होगा, जैसे जैसे पास आएंगे शुरुआत में सेपरेशन का कम होगा, है ना, कम होने के बाद वापस बढ़ने लग जाएगा। तो इस केस में सेपरेशन कम होके वापस बढ़ना, लेकिन लीनियर वेरिएशन तो नहीं है ना, तो अपना एक ही ऑप्शन है फोर्थ। ओके, ये सिंपल ऑप्शन के अकॉर्डिंग टिक करने का तरीका है, यहाँ पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ प्रूव नहीं करना है कि डेटा क्या होगा, डेटा उन्होंने मेंशन किया नहीं है, तो आपको केवल ग्राफ को आ, अंदाजा लगाना है कि कैसा आना चाहिए। ओके बच्चों, इसके बाद आते हैं सेवन क्वेश्चन पे। सेवन क्वेश्चन में बोला है कि दो पार्टिकल को एक साथ एक ही वर्टिकल प्लेन में फेंका है, लेकिन इनकी अलग अलग एंगल है ना, स्पीड सेम है, अलग अलग एंगल है ना। तो आपको बताना है कि एक पार्टिकल के रिलेटिव दूसरे को जब ऑब्जर्व करेंगे तो उसका पाथ कैसा होगा। देखो जब आपने किसी दो पार्टिकल को फेंका है, मान लो एक को आपने इधर फेंका है, दूसरे को आपने इधर फेंका है, है ना, तो एक का एंगल मान लो थीटा वन है, दूसरे का एंगल मान लो थीटा टू है, तो एक का पाथ ऐसा, दूसरे का पाथ कुछ ऐसा, जो भी है, है ना। अब एंगल ज्यादा बनाएंगे तो उसकी हाइट भी ज्यादा आएगी। अब इस केस में आप जब पहले के रिलेटिव, जैसे आप पहले वाले का एक्सेलरेशन लिखोगे तो वो क्या आएगा, माइनस जी जे के, दूसरे वाले का एक्सेलरेशन लिखोगे वो क्या आएगा, माइनस जी जे के, तो इनका रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या आएगा, जीरो। अब जब रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो हो और इनकी रिलेटिव वेलोसिटी जीरो नहीं आएगी क्योंकि आपने एंगल अलग अलग रखा ना, तो इनकी रिलेटिव वेलोसिटी आएगी u1 one minus u two से आप वेक्टर फॉर्म में माइनस करेंगे तो ये नॉन जीरो आएगी। देखो रिलेटिव वेलोसिटी नॉन जीरो लेकिन रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो, जब भी ये वाली कंडीशन हो हमेशा ध्यान रखना equation of trajectory straight line बनेगी, है ना। इसकी कंडीशंस होती है, देखो u relative अगर जीरो है, है ना, और एक्सेलरेशन रिलेटिव नॉन जीरो है, या u relative जीरो हो, नॉन जीरो हो और ए रिलेटिव जीरो हो, है ना, या फिर दोनों ही नॉन जीरो हो और उनका बीच का जो एंगल है, है ना, और इनके बीच में जो थीटा आएगा वो थीटा या तो जीरो हो या 180 हो। इन तीनों कंडीशंस में ध्यान रखना है स्ट्रेट लाइन पाथ बनता है। You relative और ए रिलेटिव के बीच का एंगल अगर जीरो से 90, जीरो से 180 के बीच में अगर कुछ भी है तो पक्का पैराबोला बनेगा, है ना। मतलब पैराबोला बनने की कंडीशन याद रख लो, उसके अलावा सब स्ट्रेट लाइन की कंडीशन होती है। पैराबोला कब बनता है? जब यू रिलेटिव और ए रिलेटिव के बीच का एंगल जीरो से 180 के बीच में हो। ओके बच्चों, तो इसमें आप आएगा आपके पास स्ट्रेट लाइन, लेकिन स्ट्रेट लाइन के दो ऑप्शन दिए हुए हैं, एक तो दिया हुआ वर्टिकल और एक दिया है हॉरिजॉन्टल। तो इस केस में आपका ऑप्शन कौन सा बन जाएगा इसमें, देखो हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल पे है ना, तो यहाँ पे देखो जब कुछ टाइम बाद हम देखेंगे, मान लो इस तरह का है, तो एक पार्टिकल मान लो यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे, तो इसका जो ऑब्जर्वेशन है वो क्या कहता है कि भाई पहले दोनों एक पॉइंट पे थे, बाद में से तिरछा गया, तो ये कुछ एंगल बनाते हुए हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल बनाते हुए स्ट्रेट लाइन बनेगी, क्योंकि उनके एक्स कंपोनेंट अलग अलग है। एक्स कंपोनेंट अलग अलग होने की वजह से क्या होगा, देखो पहले वाले का एक्स कंपोनेंट क्या है u cos theta one, दूसरे वाले का एक्स कंपोनेंट क्या है u cos theta two. इसका मतलब इनमें एक्स डायरेक्शन में जो सेपरेशन आएगा ये डेल्टा एक्स, और कुछ वाई डायरेक्शन में भी आएगा, तो जो लाइन है वो तो तिरछी बनेगी सही ना, इस वजह से यहाँ पे एक ऐसी लाइन बनेगी जो हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल बनाती होगी। ओके, एट्थ पे आते हैं। एट्थ में आपको यहाँ पे एक पार्टिकल को वर्टिकली अपवर्ड फेंका है वेलोसिटी u से, विंड जो है वो जी एक्सेलरेशन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन देती है, आपको रेंज बतानी है। देखो सिंपल सी बात है, आपने इसको ऐसे फेंका है, है ना, तो ux कितना है जीरो, uy कितना है u, ay कितना है माइनस जी, और ax कितना है g, है ना। भाई x डायरेक्शन में भी g का एक्सेलरेशन लग रहा है, y डायरेक्शन में भी g का एक्सेलरेशन लग रहा है, तो इस वजह से पार्टिकल जो है वो यहाँ पे कैसे मूव करेगा, पार्टिकल यहाँ पे कुछ इस तरह से मूव करेगा, है ना, एक्सेलरेट होगा ना एक्स डायरेक्शन में। तो इसका जो टाइम ऑफ फ्लाइट है, देखो टाइम ऑफ फ्लाइट कभी भी एक्स कंपोनेंट पे डिपेंड नहीं करता, उसका फॉर्मूला ये होता है two U Y upon A Y. U Y कितना है, पूरा का पूरा वेलोसिटी जी, ये तो टाइम हो गया। अब रेंज कैसे निकालेंगे, U X T plus half X T square. अब बेसिक इक्वेशन काम आएगी, अब आपका डायरेक्ट फॉर्मूला काम नहीं आएगा। ओके बेटा, तो ये चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है, half X T square, U X zero है, हाफ ए एक्स कितना है जी, और टी कितना है टू you by जी का स्क्वायर। तो कितना आएगा बेटा इससे आपका आंसर, आर आ जाएगा इससे four U square upon G square into G by two, तो इससे आएगा two U square upon G. तो मेरा फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा एट्थ का। ओके, फिर आते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन पे, नोट करें बेटा यहां तक।
नाइन्थ क्वेश्चन में देखेंगे तो यहाँ पे आपको 45 डिग्री पे किसी की रेंज, प्रोजेक्टाइल की रेंज आपको 40 मीटर दिया हुआ है। तो रेंज 45 डिग्री के केस में अपने पास जनरल फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है। 45 डिग्री के केस में क्या हो जाएगा, थीटा अगर 45 हो तो रेंज मैक्सिमम होती है u square upon g that is 40। तो you square कितना हो जाएगा 40 इंटू टेन से यू की रूट में वैल्यू आ जाएगी, तो यू कितना आएगा आपके पास 20। क्या पूछा है फिर आपको बताना है कि वो केस बताओ जब उस टाइम पे हाइट बताओ जब इसकी स्पीड इनिशियल स्पीड का वन बाई रूट टू है। देखो इनिशियल स्पीड का वन बाई रूट टू, यहाँ पे अगर हम इसके कंपोनेंट करें तो 20 से आपने फेंका है तो इसका यहाँ पर 20 बाई रूट टू तो हो जाएगा एक्स कंपोनेंट, और वाई कंपोनेंट भी कितना आएगा 20 बाई रूट टू। जब ये टॉप पॉइंट पे पहुंचेगा तो इसमें केवल एक्स कंपोनेंट बचेगा 20 बाई रूट टू। तो जब इनिशियल स्पीड से स्पीड वन बाई रूट टू टाइम्स हुआ तब उसकी हाइट कौन सी वाली है, मैक्सिमम हाइट है ना। अब देखें बच्चों यहाँ पे आपको ये पता है कि जब भी इसकी हाइट वन बाई रूट टू होगी तो उसकी हाइट मैक्सिमम होगी ना, स्पीड, स्पीड वन बाई रूट टू होने वक्त। तो इसका मतलब एच मैक्स का फॉर्मूला क्या होता है, u square sine square theta upon two g, है ना। तो you square कितना है मेरे पास 20 का स्क्वायर, साइन स्क्वायर थीटा कितना है मेरे पास वन बाई रूट टू का स्क्वायर अपॉन टू टेन, कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड बाई फोर्टी, यानी कि कितना आ जाएगा 10 मीटर। तो मेरा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ओके, उसके बाद आते हैं अपन टेंथ क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन में आपको एक बार इसे नोट करें, टेंथ क्वेश्चन में आपको एक बॉल को प्रोजेक्ट किया है 30 डिग्री एंगल पे भी 20 metre per second from top of building, speed of ball when it move perpendicular to initial direction. देखो यहां से आपको एक बॉल को फेंका है ऐसा बताया गया है ना, कितनी स्पीड से, 20 की स्पीड से 30 डिग्री के एंगल पर। अब जब यहां से ये बॉल को आपने ऐसे फेंका तो ये बोल रहे हैं कितने टाइम बाद इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन इनिशियल डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होगी, उस टाइम पे उसकी स्पीड क्या होगी। तो देखो जब भी उसकी वेलोसिटी परपेंडिकुलर होगी, है ना, मान लो इस इंस्टेंट पे ये वेलोसिटी है और ये 60 डिग्री एंगल पे, देखो 60 डिग्री एंगल क्यों बनेगा, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी 20 वाली जो है वो तो आपकी इधर 30 डिग्री के एंगल पे थी ना, तो आपको अगर दोनों वेलोसिटीज को परपेंडिकुलर करना है तो 90 डिग्री एंगल बनना पड़ेगा। 30 डिग्री अगर ऊपर वो वाली वेलोसिटी तो इसको 60 नीचे होना ही पड़ेगा ना। ये अगर आपने सोच लिया तो आपकी बहुत सारी कैलकुलेशन इसमें कम हो रही है, है ना। अब इसमें देखो तरीका क्या है कि x component remain same, u x equals to v x. U x कितना हो जाएगा 20 cos 30 equals to v cos 60, तो ये हो जाएगा 20 root three by two is v into one by two. V की वैल्यू कितनी आएगी, 20 रूट थ्री। मेरा आंसर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपने इस सोच के साथ किया तो ये काफी आसान है, है ना, बहुत इजीली हो जाएगा। ओके बेटा, अगला आता है इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं, एक बार इसे नोट करें। इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक gun fitted on the top of a moving car is aimed in backward direction at an angle 30 degree with the horizontal. If the muzzle velocity of the bullet fired from the gun is this, speed of car for which bullet comes out vertically. देखो इसमें बोला है कि एक कार है, है ना, इस कार से आपने एक बुलेट फायर की इस तरफ, मान लो v velocity से, है ना, और ये 30 डिग्री पे है ना, ऐसे मान लो। तो ये बोल रहे हैं कि कार को कितनी स्पीड से चलना चाहिए कि जो वेलोसिटी है, जो बुलेट है वो ग्राउंड के रिलेटिव वर्टिकली बाहर जाए। तो देखो मैं मान लेता हूं कार की वेलोसिटी कुछ इधर v डैश रही होगी, है ना। तो अब इस केस में जो इस बुलेट के कंपोनेंट्स हैं, है ना, कौन सा, एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट। अब ये बोल रहे हैं कि अगर बुलेट वर्टिकल बाहर आए तो vx और v डैश बराबर होना चाहिए। Vx कितना हो जाएगा, v cos 30, v कितना है two root three into root three by two, तीन metre per second. First option correct आ जाएगा इसका इलेवेंथ का। फिर इसके बाद आते हैं हम हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको यहां पर देखो एक लिफ्ट दिया हुआ है जो एफ एक्सेलरेशन से ऊपर जा रही है, है ना, और कुछ टाइम तक कांस्टेंट वेलोसिटी से, बाद में कुछ कांस्टेंट रिटार्डेशन से मूव करती है और उसके बाद ये रुक जाती है। इसकी टोटल डिस्टेंस एस है, टोटल टाइम टी लग रहा है, तो कितने टाइम तक ये यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है आपको ये बताना है। देखो सिंपल सी बात है, अगर लिफ्ट ऊपर जा रही है कुछ टाइम तक तो एक्सेलरेटेड मोशन हुआ है, कुछ टाइम तक वेलोसिटी कांस्टेंट रखी है, है ना, और कुछ टाइम तक इसमें रिटार्डेशन आया है, है ना। तो इस दौरान डिस्टेंस S1, ये S2 और ये S3 मान लेते हैं, ये टाइम को T1, T2 और फिर इसको भी T3 मान लेते हैं। लेकिन देखो रिटार्डेशन और एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, है ना, तो इस केस में A रिटार्डेशन की वैल्यू और एक्सेलरेशन की वैल्यू सेम है ना, इस वजह से ध्यान रखना S1 और S3 इक्वल आएंगे और T1 और T3 भी इक्वल आएंगे। तो इसमें अगर आप VT ग्राफ बनाओगे तो VT ग्राफ कैसा बनेगा, इस तरह से।
ये है T1 time constant velocity का, ये है T2 time, sorry ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन, ये कांस्टेंट वेलोसिटी और ये वापस रिटार्डेशन। ये डिस्टेंस S1, ये S2 और ये वापस S1। Total distance कितनी आएगी? टोटल डिस्टेंस आएगी इस केस में S। तो यहाँ पे देखो total distance S1 plus S2 plus S1 मिला के कितना दिया हुआ है S, है ना, और साथ में T1 plus T2 plus T1 मिला के कितना दिया हुआ है, जस्ट ए मिनट, S1, हाँ अब यहाँ पे आपको T1, T2 और T3 मिला के T दिया हुआ है। अब T3 को तो T, T1 के इक्वल है, just a minute, S1 equals to S3 and T1 equals to T3। अब आपको T1, T2 और T1 ये मिला के किसने दिया हुआ है, T के इक्वल, तो twice of T1 plus T2 बराबर T, है ना। अब यहाँ से आपको ये बताना है कितने टाइम तक वो यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रही थी, मतलब T1 की वैल्यू निकाल लेता हूं मैं, ऐसा करता हूं, T1 क्या आएगा, T minus T two by two, clear है। अब जो टोटल डिस्टेंस आप निकालते हो कैसे निकालते हैं, टोटल डिस्टेंस हम निकालते हैं एरिया से, है ना। देखो टोटल डिस्टेंस को मैं ऐसे लिख देता हूं, टोटल डिस्टेंस बराबर एरिया ऑफ वीटी ग्राफ, तो ये हो जाएगा एस, एरिया क्या आएगा, ये एक ट्रेपेजियम बन रहा है जिसका टोटल एरिया आएगा हाफ पैरेलल साइड का सम T plus T to और V max, ठीक है। अब V max क्या आएगा इस केस में, V max आ जाएगा S बराबर half T plus T two, V max हो जाएगा, एक्सेलरेशन दिया है क्या हमको, F दिया हुआ है, तो F into T one, T one time में कितनी स्पीड गेन करेगा, V maximum जो ये गेन करेगा F acceleration से, तो F into T one, ये इसकी मैक्सिमम वेलोसिटी आ जाएगी, ठीक है। तो अब इस केस में S half T plus T two F T one की value T minus of T two by two, है ना, तो ये हो जाएगा four S by F T square minus of T two square. तो इससे टी टू कितना आ जाएगा आपके पास, इससे टी टू आएगा T square minus of four S by F root में, तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा इसका, थर्ड ऑप्शन बन जाएगा, ये थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आ जाएगा। ओके बेटा, ट्वेल्थ का थर्ड ऑप्शन, आराम से देखो इसको, समझो, ये एक अच्छा क्वेश्चन था, मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था। ओके, स्क्रीनशॉट ले लें बेटा इसका। आगे बढ़ते हैं, थर्टीन की बात करते हैं। थर्टीन में देखो आपको बोला है कि एक पार्टिकल एक्स वाई प्लेन में मूव कर रहा है जिसकी एक्स और वाई कोऑर्डिनेट की इक्वेशन गिवन है। आपको बताना है the instant velocity vector is at pi by four with acceleration, है ना। तो सबसे पहले एक्स से आप निकालेंगे we x, क्या आएगा dx by D T, यानी कि ए। इससे आप वी वाई निकालेंगे, वी वाई क्या आ जाएगा a t, just a minute इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, A T minus A B T square, ये तो क्या था आपके पास वाई था, तो वी वाई क्या हो जाएगा A one minus two T A B. फिर इसके बाद ए एक्स निकालेंगे तो ए एक्स क्या आएगा जीरो, ए वाई क्या आएगा माइनस टू ए बी। अब देखो एक्सेलरेशन केवल वाई डायरेक्शन में है तो वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में डाउनवर्ड है, है ना, तो A Y is minus of two A B. अब वेलोसिटी इससे four, uh, four, uh, pi by four angle कब बनाएगी, जब velocity pi by four angle बनाने का मतलब है 45 डिग्री एंगल, मतलब वेलोसिटी के दोनों कंपोनेंट आपस में क्या होने चाहिए इक्वल, we x और वी वाई, और वी वाई नेगेटिव भी होना चाहिए, है ना। तो इसका मतलब वी एक्स और वी वाई की वैल्यू इक्वल हो लेकिन आपस में नेगेटिव हो, है ना। तो वी एक्स कितना है ए, वी वाई कितना होना चाहिए माइनस डायरेक्शन होना चाहिए ए के बराबर, है ना। तो v, इसका मतलब V Y is minus of V X, direction wise बात कर रहा हूं मैं। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास A minus of two T A B minus of A, तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा टू ए बराबर two T A B, two A से टू ए कट जाएगा तो टी कितना आ जाएगा वन बाई बी, तो वन बाई बी आपका सेकेंड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा थर्टीन का। ओके बेटा, इसमें ध्यान रखना आपने अगर ये माइनस ए नहीं लगाया होगा तो आपका आंसर में फिर मिस्टेक हुई होगी, है ना, तो ध्यान रखना इस चीज का। अगला आता है फोर्टीन। फोर्टीन में आपको यहाँ पे दो पार्टिकल्स की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दिए हुए हैं, तो पाथ कैसा होगा। देखो सिंपल सी बात है, अभी आपको तरीका बताया था, v रिलेटिव निकाल लो, a with respect to b क्या आएगा eight I minus of eight I zero, acceleration a with respect to b क्या आएगा, एक्सेलरेशन a का क्या है minus of two J minus of minus of four J, तो ये कितना आएगा प्लस में टू जे। देखो रिलेटिव वेलोसिटी जीरो है but relative acceleration non zero है, तो ग्राफ ये पाथ कैसा दिखेगा स्ट्रेट लाइन, है ना, और स्ट्रेट लाइन भी कैसी होगी वर्टिकली डाउनवर्ड, क्योंकि फिर एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में ही ऑब्जेक्ट जाएगा, ठीक है। तो 14 का आंसर फर्स्ट ऑप्शन। इसके बाद आते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन पे।
फिफ्टीन क्वेश्चन में आपको एक बोर्ड दिया गया है जो एक्स, जो टी वन टाइम लेती है distance D down the stream जाने में, टी टू टाइम लेती है ऊपर आने में, टी थ्री टाइम लेती है शॉर्टेस्ट पाथ जीरो ड्रिफ्ट वाला कवर करने में, ठीक है। तो देखो जब कोई भी रिवर के लिए रिवर वेलोसिटी u, बोट की velocity with respect to water v माने, तो d डिस्टेंस डाउनवर्ड जाने में कितना टाइम लगेगा, टी वन। जब इसको वापस पलट के आना है ऐसे, तो पलट के आएगी तो पीछे अपनी खुद की वेलोसिटी से आएगी, देखो खुद की स्पीड ज्यादा होना जरूरी है इसके लिए ना। तो d डिस्टेंस कितना हो जाएगा, v minus u T two, है ना। अब जब इसको क्रॉस करना है रिवर को तो u वेलोसिटी तो इस तरफ है, थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। ये एंगल थीटा मानू तो v cos थीटा जो है वो, वो करेगा कैंसिल किसको, u को, तो v cos थीटा कैंसिल करेगा u को, है ना। तो इसका मतलब cos थीटा कितना आ जाएगा, u by v, तो sin थीटा कितना आ जाएगा, one minus cos square theta, यानी कि one minus u by v का स्क्वायर, है ना। अब v sin थीटा क्या आएगा, v one minus u by v का स्क्वायर, यानी कि ये आएगा v square minus u square, ये आएगा v sin थीटा। तो टी थ्री टाइम के से निकालोगे आप, d upon v square, d upon root of v square minus u square. अब आपको ये टी थ्री को टी वन टी टू की टर्म्स में कन्वर्ट करना है, तो देखो टी वन क्या आएगा, d upon v plus u, T two क्या आएगा, d upon v minus u, है ना। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं अपन, तो एक बार इसको क्या स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो इधर आ जाएगा मेरे पास टी थ्री का स्क्वायर अपॉन, सॉरी इसको मैं ऐसे लिखता हूं, v square minus of u square is d square upon T three square. V square minus u square लिखूंगा v plus u v minus u d square upon T three square. V plus u को मैं क्या लिख सकता हूं, d by टी वन, इसको लिखूंगा d by T two d square upon T three का स्क्वायर, तो डी स्क्वायर से ये कट जाएगा, तो क्या आएगा T three equals to root of T one T two, ये आपका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। ओके बेटा, तो ये अच्छा क्वेश्चन था रिवर प्रॉब्लम का। आगे बढ़ते हैं 16 क्वेश्चन पे। 16 क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक मैन जो है वो सड़क पे खड़ा हुआ है और उसने अम्ब्रेला को 30 डिग्री वर्टिकल से रखा हुआ है रेन को उससे दूर करने के लिए। इसका मतलब देखो रेन जो है वो 30 डिग्री पे ही आ रही होगी, तभी तो उसने अम्ब्रेला को इस तरह से होल्ड किया हुआ है। पर्सन हमेशा रुका हुआ पर्सन को उतना ही एंगल बनाना पड़ेगा जितना रेन का बन रहा होगा। इसका मतलब रेन का एक्स कंपोनेंट और रेन का वाई कंपोनेंट तो ये वर्टिकल से 30 बन रहा होगा, है ना। फिर ये बोल रहे हैं कि उसने अम्ब्रेला फेंक दिया और 5 किलोमीटर की स्पीड से भागना शुरू कर दिया, तो उसको रेन ड्रॉप जो है वो वर्टिकल दिख रही है। अब ये अगर मान लो ये इधर vx है, ये इधर vy है, ये खुद भी उतनी ही स्पीड से भागना शुरू कर दे जितना कि रेन की है, तो रिलेटिव स्पीड खाली y डायरेक्शन बचेगी ना। और हमेशा पर्सन ध्यान रखना अपने रिलेटिव जो रेन की वेलोसिटी है उसके हिसाब से अम्ब्रेला को एडजस्ट करता है। तो इसका मतलब रेन वर्टिकल है, इसका मतलब हो जाएगा velocity of rain with respect to person का x कंपोनेंट क्या आना चाहिए, जीरो। इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ रेन का x कंपोनेंट किसके बराबर होना चाहिए, पर्सन के बराबर। पर्सन की वेलोसिटी कितना दिया हुआ है, 5, तो ये 5 आ जाएगा। तो रेन का x कंपोनेंट 5 आ जाएगा। अब यहाँ tan थीटा आप क्या लिखोगे, tan 30 डिग्री आएगा vx by vy, ये हो जाएगा 1 बाई रूट थ्री। Vx कितना होता है 5 और vy, तो इससे vy कितना आएगा आपके पास पांच रूट तीन। तो वेलोसिटी ऑफ रेन क्या निकालोगे, vx square plus vy square, पांच प्लस पांच रूट तीन का स्क्वायर, तो ये कितना आएगा बेटा 5 और 2 10, तो 10 किलोमीटर पर आवर ये रेन की स्पीड हो जाएगी, फोर्थ ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें? इसके बाद आते हैं हम सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। सेवनटीन क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंका गया है लिफ्ट में वेलोसिटी u से, और time of flight is found to be t, है ना। The acceleration lift is moving up. देखो हमेशा ध्यान रखना, जब लिफ्ट ऊपर जा रही हो तो उस केस में लिफ्ट का एक्सेलरेशन a इधर होता है, लेकिन जिस ऑब्जेक्ट को आपने ऊपर फेंका और जब वो नीचे आएगा तो उसका एक्सेलरेशन डाउनवर्ड होता है g। तो इस केस में रिलेटिव एक्सेलरेशन कितना आता है, g प्लस ए। और टाइम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू यू वाई. ये यू वाई भी रिलेटिव होता है और ए वाई भी रिलेटिव होता है, इस बात का ध्यान रखना, यानी कि two u upon g plus a. अब आपको यहाँ पे टी दिया हुआ है, यू दिया हुआ है, यू रिलेटिव ही दिया हुआ है देखो, है ना, और आपसे लिफ्ट का एक्सेलरेशन पूछा है, तो क्लियर सी बात है, इसको मैं ऐसे लिख दूंगा two u by small t, तो ए क्या हो जाएगा two u by t minus g, तो two u minus of g t upon t, two u minus g t upon t, second option. Okay बेटा, फिर आते हैं हम 18 पे। 18 में आपको यहां पर एक वेलोसिटी दिया हुआ है, है ना, और x और y, तो एक सेकंड बाद वेलोसिटी वेक्टर का वर्टिकल से एंगल बताना है। अब वेलोसिटी वेक्टर का वर्टिकल से एंगल आप कैसे बताएंगे, देखो एक सेकंड बाद सिंपल सी बात है, v जो है वो 15i प्लस 20j, एक्सेलरेशन क्या है 0i माइनस ऑफ 10j, तो एक सेकंड बाद देखो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v बराबर v इनिशियल plus eighty, fifteen i plus twenty j minus of ten j into one, fifteen i plus ten j. तो फिफ्टीन और टेन ये कंपोनेंट आए। आपसे एंगल किधर का पूछा है, वर्टिकल से, तो इसमें टेन थीटा क्या हो जाएगा, v x by v y, vertical से एंगल बताना है ना, फिफ्टीन बाई टेन यानी कि थ्री बाई टू, तो tan inverse three by two मेरा ऑप्शन नंबर सेकंड आ जाएगा इसका। कोई कंफ्यूजन? उसके बाद आते हैं हम हमारे इंटीजर वाले पार्ट पे। एक बार यहां तक आप कंप्लीट करें बेटा। सेक्शन बी जो मेंस वाला पार्ट है, इसमें आपको इंटीजर फिल करना है, इंटीजर क्या सॉरी न्यूमेरिकल वैल्यू फिल करना है, जिसमें जीरो जीरो से नाइन नाइन तक इसमें वैल्यू पॉसिबल है। अब इसमें आपको यहाँ पे पार्टिकल के लिए ट्रेजेक्टरी इक्वेशन दिया हुआ है, एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी जो है वो फाइव मीटर पर सेकेंड है, तो आपको एक्सेलरेशन बताना है इस केस में कितना होगा। तो देखो इस केस में यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करें, इस इक्वेशन का डिफरेंशिएशन कर दें ना। आप यहाँ पे सबसे पहले इस इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो vy, y का डिफरेंशिएशन क्या होता है, dy by D T है ना, टू एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, vx minus two x v x है ना भाई, two x d x by d t, मैं इसको पूरा लिख देता हूँ चलो। इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो dy by d t two d x by d t minus of two x d x by d t और टू का क्या हो जाएगा जीरो, तो ये हो जाएगा vy बराबर two v x minus of two x v x. फिर दोबारा डिफरेंशिएशन करो तो दोबारा डिफरेंशिएशन से क्या आएगा ए वाई, we x का डिफरेंशिएशन क्या होता है ए एक्स माइनस टू। अब इसमें u dot v method लगेगा, तो x को कांस्टेंट रखते हुए v का डिफरेंशिएशन a, फिर v को कांस्टेंट रखते हुए x का डिफरेंशिएशन अगेन a। अब आपसे इससे पूछा है कि पार्टिकल का एक्सेलरेशन बताना है क्या होगा, तो देखो vx जो है वो तो कांस्टेंट है, कितना है पांच, तो ax कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो यहां पे आप जब इसको जीरो लिखेंगे है ना, तो ये हो जाएगा two into zero minus of two x into zero plus v x का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा minus of two v x कितना है पांच का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टी। तो अब मैग्नीट्यूड पूछा है तो मैग्नीट्यूड तो क्या आ जाएगा, इसका मतलब ए वाई बराबर फिफ्टी, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट का। कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है सेकंड। सेकंड में आपको यहाँ पे रिवर प्रॉब्लम में बोला है कि एक पर्सन जो है वो पांच की स्पीड से नदी को क्रॉस कर सकता है और वो ठीक सामने वाले पॉइंट पे पांच सेकंड में जाना चाहता है, पहुंच जाता है ना ठीक सामने वाले पॉइंट पे जो साठ मीटर दूर है। तो आपको बताना है कि इसमें कितनी उसकी पानी की रिलेटिव स्पीड है। देखो अब इसमें पर्सन जो है वो इधर पहुंच रहा है एकदम सामने, साठ मीटर की डिस्टेंस है, y कंपोनेंट कुछ रहा होगा, पीछे उसने x कंपोनेंट भी रखा होगा ताकि नदी को कैंसिल कर सके। नदी की स्पीड कितनी है फाइव, तो we x तो फाइव रहा होगा। अब इसको वी वाई कितना रखना है, वी वाई रखना है इसको, इस केस में रिवर तो पांच की स्पीड से आ रही है, इसको साठ मीटर पांच सेकंड में कवर करना है, तो साठ मीटर पांच सेकंड में, है ना, तो वही आ जाएगा ना विड्थ बाई स्पीड टाइम। तो विड्थ कितना है साठ, पांच सेकंड में कवर किया कितना आएगा बारह। अब वी वाई बारह है, we x कितना है पांच, ताकि ये दोनों कंपोनेंट कटे, तो v क्या आ जाएगा V X square plus V Y square, पांच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर कितना आएगा ये तेरह, तो थर्टीन इसका आंसर आ जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन। अगला आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि ball is thrown vertically upward with velocity 20 from a rail road car moving on velocity this, है ना, person standing on ground observe its projectile motion, range क्या होगी। देखो इसमें है ना, पर्सन ने तो ऊपर फेंका है, लेकिन हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कहां से मिलेगा, इस कार की वजह से। तो इस तरह से एक कार चल रही है, उसकी वेलोसिटी आपको दी हुई है, कितनी दी हुई है पांच। पर्सन जो है वो उस पे से ट्वेंटी की स्पीड से फेंकता है, तो ये हो जाएगा वाई कंपोनेंट, ये हो जाएगा एक्स कंपोनेंट, पार्टिकल यूं आएगा। अब जो पर्सन फेंकने वाला है उसको प्रोजेक्टाइल नहीं दिखेगा, उसके लिए तो केवल वाई कंपोनेंट है, उसको लगेगा कि बॉल ऐसे जाके ऐसे आई। लेकिन जो ग्राउंड वाला ऑब्जर्वर है वो ऑब्जर्व करेगा इसमें प्रोजेक्टाइल मोशन, तो रेंज क्या हो जाएगी two U X U Y by G, ये होता है फॉर्मूला, you x पांच यू वाई बीस बाई टेन, कितना हो जाएगा बीस मीटर, तो बीस मीटर इसका आंसर आ जाएगा। फोर्थ की बात करते हैं, एक बार नोट करें इसे। फोर्थ में आपको बोला है कि एक पर्सन जो है वो तीन की स्पीड से चलता है, तो वो देखता है कि रेन ड्रॉप वर्टिकली गिर रही है। तीन की स्पीड पे रेन ड्रॉप अगर वर्टिकल है, तो मान लिया है रेन का एक्स कंपोनेंट, ये रेन का वाई कंपोनेंट, पर्सन तीन की स्पीड पे चला, रेन ड्रॉप वर्टिकल ऑब्जर्व होगी, मतलब रिलेटिव एक्स कंपोनेंट खत्म होना चाहिए, तो इसका मतलब we x भी थ्री आ जाएगा। ये बोल रहा है कि जब पर्सन अपनी स्पीड को डबल करता है तो रेन थर्टी डिग्री एंगल बना रही है पीछे, है ना, तो रेन थर्टी डिग्री एंगल बना रही है, इसका मतलब पर्सन जो है वो छह से चल रहा है, तो रेन तो एक्स कंपोनेंट तो थ्री रहेगा, ये वाई कंपोनेंट। तो अब इसको लग रहा है कि रेन जो है वो थर्टी डिग्री एंगल बना रही है, तो रिलेटिव में इसने क्या ऑब्जर्व किया वो दिखाते हैं ना, ये तो कंडीशन क्या है विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो विद रेस्पेक्ट टू पर्सन जो ऑब्जर्वेशन है वो दिखा देते हैं अपन। पर्सन जब ऑब्जर्व करेगा तो उसकी वेलोसिटी को उल्टा कर दो, तो सिक्स माइनस थ्री और ये वी वाई, इसको ये एंगल दिख रहा है थर्टी, ऐसा कब पॉसिबल है, तो टेन थर्टी क्या आ जाएगा इस केस में, six minus three upon V Y, तो इसका मतलब वी वाई कितना हो जाएगा थ्री रूट थ्री। तो आपको वी नेट बताना है, यानी कि V x square plus V y square. V x square कितना है थ्री प्लस थ्री रूट थ्री का स्क्वायर, नौ प्लस सत्ताईस, छह छत्तीस का छह, तो छह आंसर आ जाएगा फोर्थ का। कोई कंफ्यूजन इसमें? उसका आते हैं फिफ्थ पे, नोट करें इसको यहां तक। फिफ्थ में आपको एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट, अ, प्र-, अ, फेंका गया है वेलोसिटी 60 से, कितने एंगल पे, 30 डिग्री पे हॉरिजॉन्टल से। Same time second particle B को फेंका गया है with initial speed 50 from a point of distance 100 metre from A. Particle जो है वो कोलाइड करते हैं एयर में, तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन क्या होना चाहिए? देखो पार्टिकल जब भी कोलाइड करेंगे, है ना, ये पार्टिकल मान लो, ये पार्टिकल मान लो कोलाइड कर रहे हैं, तो कोलाइड करने के लिए इनकी हाइट किसी भी टाइम पे सेम होनी चाहिए ना। टी टाइम बाद दोनों की हाइट सेम होगी तभी तो कोलाइड करेंगे वो। अगर हाइट कम ज्यादा हुई तो ऐसे ऐसे निकल जाएंगे फिर तो। तो इसको कोलाइड करने के लिए हाइट सेम होनी चाहिए, यानी कि H1 one equals to H two. इसका मतलब दोनों के वाई कंपोनेंट क्या होने चाहिए, इक्वल। वाई कंपोनेंट क्या रहेगा, 60 साइन 30 बराबर 50 साइन अल्फा, तो 60 1 बाई टू 50 साइन अल्फा से साइन अल्फा क्या आ जाएगा आपके पास थ्री बाई फाइव, तो अल्फा कितना आएगा बेटा 37 डिग्री। ठीक है, तो आपका आंसर बन जाएगा 37। अगला आता है सिक्स क्वेश्चन, नोट करें इसे। सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला है कि स्टोन को ड्रॉप किया है इनटू लेक ऑफ वाटर, है ना। तो अब इसमें आपको ड्रॉपिंग स्टोन के बाद आपको बताना है कि कितने टाइम बाद उसकी आवाज आएगी, है ना। तो सबसे पहले देखो इसको, एक तो t बराबर जीरो पे आपने पत्थर को ड्रॉप किया, तो पत्थर जो है वो u बराबर जीरो से गिर रहा है, कुछ t1 टाइम तो वो गिरने मिलेगा, वहां से साउंड जो आएगा उसको आने में t2 टाइम लगेगा, तो t1 टाइम तो कितना हो जाएगा root two H by G, कितना हो जाएगा टू एच कितना है इसमें फाइव हंड्रेड बाई टेन, कितना हो जाएगा टेन। फिर टी टू कितना आएगा d by speed of sound. Speed of sound को अपन ऐसा करते हैं, ये टू फिफ्टी दिया हुआ बेटा, है ना, तो टू फिफ्टी तो कितना आ जाएगा टू सेकेंड। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा टी बराबर T one plus T two, दस प्लस दो यानी कि बारह, तो आपका आंसर बन जाएगा इस केस में बारह। ओके बेटा, अगला आता है सेवन क्वेश्चन। सेवेंथ में आपको यहाँ पे स्टोन थ्रो किया गया with speed ten at an angle sixty, find height above point of projection when horizontal range distance जो है वो रूट थ्री है। तो देखो साठ के एंगल से हमने टेन की स्पीड से ऑब्जेक्ट को फेंका है, एक्स कंपोनेंट कितना आएगा इसका पांच, वाई कंपोनेंट कितना आएगा फाइव रूट थ्री। तो जब ये ऐसे जा रहा होगा, ये यहाँ मान लो कहीं पे रूट थ्री मीटर कवर कर चुका है टी टाइम बाद, तब उसकी हाइट कितनी है पूछा है। तो देखो एक्स डिस्टेंस के लिए कंपोनेंट कौन सा रेस्पॉन्सिबल है, एक्स कंपोनेंट, रूट थ्री कवर करवाना है तो इससे टाइम आएगा रूट थ्री बाई फाइव। अब वाई हाइट पूछिए तो क्या हो जाएगा, U Y T minus of half G T square. U Y कितना है फाइव रूट थ्री, टाइम कितना आ जाएगा root three by five minus half ten root three by five का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा three minus five into three by twenty five, तो ये कितना आएगा आपके पास seventy five minus fifteen by twenty five, है ना, ये आएगा थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। तो इसमें आपका आंसर बनेगा सिक्सटी बाई ट्वेंटी फाइव यानी कि टू पॉइंट फोर। तो टू पॉइंट फोर आपका आंसर बन जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके, तो ये आपका मेंस वाला पार्ट यहाँ कंप्लीट होता है। ओके बच्चों, अब आते हैं हमारे, एक बार आप यहां तक कंप्लीट करें। बच्चों बात है पार्ट टू पेपर का, जिसमें JEE एडवांस सेक्शन है। इसमें हम बात करेंगे सेक्शन ए में पैराग्राफ वाले क्वेश्चन की। फाइव की स्पीड से थर्टी सेवन के इंक्लाइन पे हॉरिजॉन्टली एक ऑब्जेक्ट को फेंका गया है। देखते हैं इसमें क्या क्या पूछा है। तो आपको रेंज और टाइम ऑफ फ्लाइट पूछा है, तो सिंपल सी बात है, देखो ये थर्टी सेवन का एंगल है और वेलोसिटी u बराबर फाइव है, तो ux कंपोनेंट कितना हो जाएगा फाइव कॉस अल्फा, इसको अल्फा बोलते हैं, ये भी थर्टी सेवन आएगा और ये बीटा होता है, ये भी थर्टी सेवन है, तो five into three cos alpha यानी कि फोर बाई फाइव, ये आएगा फोर। यू वाई कितना हो जाएगा फाइव साइन अल्फा, ये हो जाएगा थ्री। ए एक्स क्या होता है, ए एक्स होता है जी साइन बीटा, ठीक है भाई। इसमें ए एक्स कैसे निकालोगे आप, देखो जी तो ऐसे लग रहा है ना, तो जो इसका कंपोनेंट आएगा ये बीटा है तो ये तो ये बनेगा जी कॉस बीटा और ये बनेगा जी साइन बीटा, ठीक है। तो अब इस केस में ए एक्स हो जाएगा g sine beta, x direction में आ रहा है, तो ये हो जाएगा ten into sine thirty seven that is six. A Y क्या हो जाएगा minus of g cos beta minus ten cos thirty seven यानी कि माइनस का एट। अब टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है, टाइम ऑफ फ्लाइट होता है two U Y upon A Y. A Y की खाली वैल्यू पुट करनी है, तो टू यू वाई कितना है थ्री और ए वाई कितना है एट, कितना हो जाएगा सिक्स बाई एट यानी कि थ्री बाई फोर। तो टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा थ्री बाई फोर सेकेंड।
मैं फर्स्ट ऑप्शन, और उसके बाद रेंज पूछा है, है ना, तो रेंज कैसे निकालोगे, u x into t plus half x t square, क्योंकि x डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है वो x कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी को सपोर्ट कर रहा है। तो u x कितना है चार, टाइम कितना है थ्री बाई फोर, एक्स कितना है सिक्स और t कितना है थ्री बाई फोर का स्क्वायर। तो three plus three into nine by sixteen, तो ये कितना हो जाएगा forty eight plus twenty seven divide by sixteen, ये हो जाएगा आठ सात पंद्रह, चार दो सात, सेवेंटी फाइव बाई सिक्सटीन। तो मेरा थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? इसके बाद आते हैं हम हमारे सेकंड पैराग्राफ पे, एक बार नोट करें बेटा इसको। सेकंड पैराग्राफ में देखो आपको यहाँ पे एक वर्टिकल दिया हुआ है, एक्स एक्सिस पर मूव कर रहा है, initially initial velocity two I के पे, इनिशियली ओरिजिन पे है, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन जो है वो वेलोसिटी के अपोजिट है और वेलोसिटी की तरह आई केप में। तो आपको बताना है कि कितने टाइम बाद ये रुकेगा, कितना दूर जाके रुकेगा और जीरो से एक में इसकी एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, है ना। तो देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, आपको यहाँ पे एक पार्टिकल जो है वो इस तरह से इनिशियल वेलोसिटी v नॉट बराबर टू के साथ जाता हुआ दिया हुआ है, इसका एक्सेलरेशन a बराबर माइनस ऑफ टू we है, है ना। तो एक्सेलरेशन क्या होता है, v dv by dx minus of two v, है ना। तो अब इस केस में आपके पास ये आ जाएगा v से v खत्म, तो dv बराबर माइनस का टू डी एक्स, ठीक है। लिमिट लगा दो तो जीरो से x और ये हो जाएगा टू से v, तो v माइनस टू बराबर minus of two x, zero से x, तो ये v क्या हो जाएगा, v बराबर टू माइनस टू एक्स, यानी कि v बराबर टू वन माइनस एक्स। अब ये बोल रहे हैं कि पार्टिकल कब रुकेगा, तो देखो वेलोसिटी जब जीरो होगी तो इसका मतलब टू वन माइनस एक्स को जीरो करना है, तो इसका मतलब x की वैल्यू क्या आ जाएगी वन। तो पहले क्वेश्चन का आंसर तो आगे कितना दूर जाके रुका, वन पे रुका। अब इसको आप v को लिखो dx by dt बराबर टू वन माइनस एक्स, तो ये क्या हो जाएगा dx upon one minus x बराबर टू डी टी। एक बार इसको इंटीग्रेट करो जीरो से x और ये जीरो से t, तो minus of l n one minus x zero से x टू टी, तो ये हो जाएगा l n one minus x minus of l n one बराबर माइनस ऑफ टू टी, तो ये कितना हो जाएगा वन माइनस एक्स बराबर e to the power minus of two t, तो x बराबर क्या हो जाएगा one minus e to the power minus two t. ये तो आया x। अब देखो यहां पे x जो है वो ये आ रहा है। अब ये पूछ रहे हैं कि x t बराबर जीरो पे क्या था, t बराबर जीरो पे आएगा जीरो, t बराबर वन पे क्या आएगा, t बराबर वन पे आएगा one minus e to the power minus two into one, यानी कि वन माइनस ई की पावर माइनस टू, यानी कि one minus one upon e square, यानी कि e square minus one upon वन। अब देखो इसमें आपसे एवरेज वेलोसिटी पूछा गया। एवरेज वेलोसिटी के लिए देखो बेटा, वेलोसिटी एवरेज कैसे निकालते हैं अपन, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, है ना, या मोड ले लो। तो ये हो जाएगा, इसको x2 बोल दो, इसको x1 बोल दो, ये क्या हो जाएगा x2 minus x1 by time. x2 कितना है, e square minus one upon one, initial zero और टाइम की वैल्यू भी वन सेकेंड, तो ई स्क्वायर माइनस ये ई स्क्वायर आएगा यहाँ एलसीएम में भी, तो आपका आंसर जो है वो ये आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। ओके बेटा, तो अच्छा क्वेश्चन था, है ना, I hope आपने इसको सही किया होगा। पहले एक्सेलरेशन और v के रिलेशन से v को x के रिलेशन में निकालो और उसके बाद फिर v को वापस dx by dt लिख के x को टाइम के टर्म्स में निकाल लो, है ना। ओके, अगला आता है, और इसमें ये बात भी ध्यान रखना, ऑब्जेक्ट खाली x इक्वल्स टू वन तक ही जाएगा, जो अपन ने पहले ही बता दिया था, ठीक है। उसके बाद आता है आपका अगला question section B. Section B में आपको यहाँ पे एमसीक्यूज दिए हुए हैं, तो एमसीक्यूज सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आता है फर्स्ट एमसीक्यू। फर्स्ट एमसीक्यू में dv by dt दिया हुआ है, तो dv बराबर six minus three v dot बराबर dt, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का three l n six minus three v बराबर t, है ना। फिर इसमें आप यहाँ पे बोला कि बॉडी एट रेस्ट t बराबर जीरो पे रेस्ट पे, तो जीरो से v और ये जीरो से t, तो आप लिमिट रखोगे तो क्या हो जाएगा l n six minus three v minus of l n six बराबर माइनस का थ्री टी, तो इससे क्या रहेगा l n six minus three v upon six minus three t, तो one minus v by two e to the power minus of three t, तो v बराबर two one minus e to the power minus of three t. Acceleration क्या आता है dv by d t two zero minus of minus three e to the power minus of three t, कितना हो जाएगा e to the power minus of three t six. अब देखो एक्सेलरेशन जब जीरो है तो वेलोसिटी टू होगी, एक्सेलरेशन जीरो होगा इनफाइनाइट टाइम पे, है ना, तो एक्सेलरेशन जीरो एट टी बराबर इनफाइनाइट, तो टी बराबर इनफाइनाइट पे वेलोसिटी क्या होगी, वेलोसिटी हो जाएगी टू, सही बात है, यहां डालोगे तो ये तो फैक्टर जीरो हो जाएगा ना, सही है first option. Initial acceleration six है, टाइम के लिए जीरो डालने पे टी बराबर जीरो पे एक्सेलरेशन कितना आ रहा है, टू आ रहा है, ये भी बात सही है। Velocity of body when acceleration is half initial value का आधा हो, तो एक्सेलरेशन इनिशियल वैल्यू का आधा यानी कि सिक्स बाई टू करना है, कितना आ जाएगा six e to the power minus of three t, तो e to the power minus three t की वैल्यू कितनी आएगी वन बाई टू। इस वैल्यू को आप यहां पुट कर दो वेलोसिटी में, तो वेलोसिटी कितनी आ जाएगी two one minus one by two यानी कि वन। तो थर्ड भी सही है। बॉडी का एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है, गलत, क्योंकि एक्सेलरेशन तो वेरिएबल आता है, एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग है, है ना। एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ पूछा जाए ऐसा बनेगा, वेलोसिटी टाइम ग्राफ पूछा जाए तो ऐसा बनेगा, ये वीटी ग्राफ है और ये एटी ग्राफ बनेगा ऐसे, है ना। ये स्टार्टिंग वैल्यू सिक्स है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू टू है। ओके, ये फर्स्ट ऑप्शन हो गया।
फर्स्ट क्वेश्चन हो गया इसका, है ना, इसके तीनों ऑप्शन सही है, 1 2 3। आते हैं हम हमारे सेकेंड क्वेश्चन पे। सेकेंड क्वेश्चन में आपको एक बॉल दी गई है जो two small ball A and B are launched in the same vertical plane with same speed 20 at t equals to 0, है ना। फिर इसमें आपको ये बोला गया है कि इनिशियल एक्सेलरेशन जो है वो हॉरिजॉन्टल है, ball horizontal velocity and ball B has initial velocity at theta angle. तो आपको अगर ये मिड एयर में कोलाइड करे, है ना, देखो ये इस लाइन ऑफ ज्वाइनिंग से ऊपर कितना है थीटा, और ये कितना आएगा 30 डिग्री, टेन थीटा लगा लो इसमें, है ना, hundred upon hundred by root three. तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका मतलब जो रिलेटिव एक्स डिस्टेंस है वो तो एक्स कंपोनेंट की वजह से कवर होगी ना। तो इस केस में एक्स डायरेक्शन में हम बात करेंगे u x into t. X direction में कितना कवर करना है हंड्रेड रूट थ्री। कौन कवर करवा रहा है, उधर का 20 और इधर का 20 कॉस थीटा प्लस 30। ये तो वेलोसिटी हो जाएगी, इसको टी टाइम लगेगा, है ना। ये नेट लिख रहा हूं मैं, net x component, net displacement x में और नेट वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट। इसी तरह से वाई डायरेक्शन में u y net into t half a y net into t square. अब देखो इस केस में वाई डायरेक्शन में कितना कवर करना है 100। कौन कवर करवा रहा है, इसका तो वाई कंपोनेंट 0 है, इसमें वाई कंपोनेंट आएगा 20 साइन थीटा प्लस 30। ये वाई कंपोनेंट ग्राउंड के रिलेटिव है, ठीक है, इंटू टी। दोनों प्रोजेक्टाइल हवा में, इसलिए इनका रिलेटिव वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन क्या आएगा 0, तो ये फैक्टर तो आ गया 0। अब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करो तो देखो hundred root three upon hundred, twenty one plus cos theta plus thirty, twenty sine theta plus thirty, T भी इधर आ रहा है। ये दोनों इक्वेशन को डिवाइड किया, ट्वेंटी से ट्वेंटी कटेगा, ये कटेगा, तो ये आएगा रूट थ्री बराबर कॉस, या अपन बोल सकते हैं टेन, है ना, रूट थ्री बराबर टेन थीटा प्लस थर्टी। ये कितना आएगा, इसका मतलब थीटा प्लस थर्टी कितना आना चाहिए सिक्सटी डिग्री, तो थीटा कितना आएगा तीस डिग्री। थीटा तीस डिग्री आने का आप वैल्यू निकाल सकते हो, यहाँ वैल्यू डाल दो, सो ट्वेंटी साइन सिक्सटी कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू बराबर टी, तो टाइम कितना आ जाएगा इससे टेन बाई रूट थ्री। मेरा फोर्थ ऑप्शन सही है और मेरा फर्स्ट ऑप्शन सही है, सेकंड का फर्स्ट और फोर्थ, कोई कंफ्यूजन? इसका आता है थर्ड क्वेश्चन।
थर्ड क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक पार्टिकल बॉय जो है वो स्टैंड कर रहा है प्लेटफॉर्म पे, जो एक्सेलरेट कर रहा है टू से, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है और एक ग्राउंड पे था, ठीक है। दो सेकंड बाद इसने बॉल को ऊपर फेंका, खुद के रिलेटिव आठ की स्पीड दी, है ना। तो इसमें समझना अब इसको कि प्लेटफॉर्म t बराबर जीरो पे यहां था, t बराबर दो सेकंड बाद कुछ तो हाइट इसने भी गेन करी होगी ना प्लेटफॉर्म ने, तो वो हाइट इनिशियल और इसकी वेलोसिटी इनिशियल v मान लेता हूं। तो h कितना हो जाएगा, ut plus half A T square, initial velocity zero है, एक्सेलरेशन टू है, तो h की वैल्यू कितनी आएगी चार, वेलोसिटी कितनी आएगी u plus A T से zero plus two into two चार। मतलब बॉल फेंकते वक्त प्लेटफॉर्म इतना ऊपर आ चुका था ग्राउंड से, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आपने इस प्लेटफॉर्म से आठ की एडिशनल स्पीड और दे दी ऑब्जेक्ट को, है ना, और उसको आपने ऊपर फेंक दिया, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन, रिलेटिव स्पीड हमने कितनी दे दी इसको, एट। तो ग्राउंड के रिलेटिव इसकी टोटल स्पीड कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व, है ना, ग्राउंड के रिलेटिव ट्वेल्व और प्लेटफॉर्म के रिलेटिव। तो प्लेटफॉर्म तक आने में कितना टाइम लगेगा, देखो टी कैच करने का टाइम यानी कि प्लेटफॉर्म पे वापस आने का टाइम, ये हो जाएगा two U relative by A relative, two into eight, U relative हो जाएगा जी प्लस ए, क्योंकि प्लेटफॉर्म ऊपर जा रहा है, तो ये जाएगा sixteen upon ten plus two यानी कि फोर बाई थ्री। तो कैच करने का टाइम तो आएगा फोर बाई थ्री, सही बात है। बॉल मैक्सिमम हाइट कितनी गेन करेगी, height max with respect to platform, है ना, तो प्लेटफॉर्म के रिलेटिव बात कर रहा हूं मैं इसको, है ना, तो ये हो जाएगा U Y square upon two A relative, ये भी रिलेटिव में आएगा, है ना। तो यू वाई रिलेटिव स्क्वायर कितना है, आठ अपॉन टू दस प्लस दो सिक्सटी फोर अपॉन चौबीस, आठ से काटोगे तो एट बाई थ्री, ठीक है, तो एट बाई थ्री आ जाएगा। फिर ये बोल रही है कि अगर ये पार्टिकल को नहीं पकड़ता है, गेंद को नहीं पकड़ता, तो कितने टाइम बाद वो जमीन पे गिरेगी। जमीन पे गिरने के लिए देखो बेटा गेंद को इस तरह से आना पड़ेगा ना, तो उसके लिए आप एस वाई बराबर U Y T plus half A Y T square. अब ये विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है, विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया, माइनस चार, कितना स्पीड थी, आठ प्लस चार बारह, प्लस में टाइम हाफ माइनस टेन, ये तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है ना, टी स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा five T square minus twelve T minus four zero. इससे टाइम की हो जाएगी twelve plus minus B square minus of four A C upon two into five, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व प्लस माइनस, देखो ये आएगा टू टू फोर। अब टू टू फाइव किसका स्क्वायर होता है? टू टू फाइव होता है फिफ्टीन का स्क्वायर, है ना। तो फिफ्टीन का स्क्वायर टू टू फाइव होता है, उससे रूट टू ट्वेंटी फोर आ रहा है इसमें, तो लगभग मैं इसको फिफ्टीन मान लेता हूं, तो plus minus twelve plus minus fifteen by ten, तो ट्वेंटी सेवन बाई टेन यानी कि टू पॉइंट सेवन अप्रोक्स आंसर आ रहा है। तो मेरा थर्ड ऑप्शन भी इसका सही बन जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? अब आते हैं हम हमारे फोर्थ पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक मेन जो है वो रेन को ऑब्जर्व कर रहा है फॉलिंग 45 वर्टिकल से, है ना। फिर ये बोल रहे हैं कि पॉइंट फाइव के एक्सेलरेशन से भागता है, कुछ टाइम बाद इसको रेन जो है वो वापस 45 डिग्री एंगल पे दिखना शुरू हो जाती है और इसकी स्पीड टू रूट टू है, है ना। तो इसका मतलब देखो, फिर मोशन ऑफ ये सेम वर्टिकल प्लेन में हो तो ठीक है, आपको ये बताना है कि पॉसिबल है नहीं। तो देखो शुरुआत में इसको 45 डिग्री पे दिख रहा है, मतलब x कंपोनेंट और y कंपोनेंट सेम होना चाहिए, v और y कंपोनेंट भी v। कब? जब ये रेस्ट में था। फिर ये बोल रहा है कि जब इसने 0.5 के एक्सेलरेशन से भागना शुरू किया तो इसको बाद में वापस रेन 45 पे दिख रही है। तो पर्सन जब इतनी स्पीड गेन कर लेगा तो उसको वो अपोजिट 45 पे दिखेगी, velocity of person minus velocity of x, है ना। और ये अभी भी 45 पे, इसका मतलब ये वैल्यू भी v आनी चाहिए और ये वैल्यू भी आनी चाहिए। तो ये कितना आएगा, रूट टू वी। अब रूट टू वी कितना दिया आपको, टू रूट टू, इसका मतलब v कितना आएगा, टू, मतलब इसका x और y कंपोनेंट कितना है, टू है, ठीक है। तो अब इस केस में स्पीड ऑफ पर में rain relative to ground two root two है, सही बात है। पर्सन की स्पीड जब वो 45 पे गिरेगी तो देखो पर्सन की स्पीड में से x कंपोनेंट को हटाओ तो velocity of person minus v बराबर v, तो पर्सन की वेलोसिटी क्या आएगी, टू we, to we यानी कि टू इंटू टू कितना आएगा, फोर, ये आ गया। फिर ये कितनी डिस्टेंस कवर कर चुका हो, देखो पर्सन की स्पीड जब फोर होगी तब तक वो कितना चलेगा, u square plus two A S, एक बताना है कितना है, फोर का स्क्वायर बराबर जीरो का स्क्वायर प्लस टू, एक्सेलरेशन है वन बाई टू और एस, तो कितना आ जाएगा सोलह मीटर। तो ये सोलह मीटर कवर कर चुका होगा, बिल्कुल सही बात है। तो फोर्थ का आ जाएगा इसमें तीन ऑप्शन टू थ्री फोर, ओके। अगला आता है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे ए बी के बीच का एंगल दिया हुआ है थीटा और ए और बी की वैल्यू दी हुई है। तो देखो इस तरह से बात करते हैं, ये टेन, ये एट, ये इनका बीच का एंगल थीटा है, ये आर बनेगा और ये अल्फा बनेगा। तो ये थीटा अल्फा की मैक्सिमम वैल्यू पूछना चाह रहे हैं कब होगी, तो टेन अल्फा हमारे पास क्या होता है, B sine theta upon A plus B cos theta. Value डालोगे तो आठ sine theta upon ten plus eight cos theta. तो अब इसको आप क्या करोगे, डिफरेंशिएशन करो विद रेस्पेक्ट टू अल्फा। तो टेन का differentiation sec square alpha d alpha by d theta, इसका डिफरेंशिएशन करोगे 10 प्लस एट कॉस थीटा का square u by v method से, 10 प्लस एट कॉस थीटा, फिर ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन करना है पहले, एट कॉस थीटा हो जाएगा माइनस, अब इधर डिफरेंशिएशन करना है आपको नीचे वाली टर्म का, तो 10 का जीरो, एट कॉस का हो जाएगा माइनस साइन थीटा। अब देखो जब आपको मैक्सिमम बताना है तो d alpha by d theta को जीरो करना पड़ेगा। D alpha by d theta zero कब होगा? जब ये ऊपर वाली टर्म जीरो हो जाए। ऊपर वाली टर्म जीरो यानी कि 80 कॉस थीटा प्लस आठ इंटू आठ यानी कि चौसठ है ना, चौसठ cos square theta plus sine square theta, ये जीरो होना चाहिए। ऐसा जीरो होने के लिए आपको कॉस थीटा मिलेगा minus sixty four by eighty, सोलह से काटोगे तो minus four by five. Cos theta minus four by five कब होता है? कॉस थीटा ही होता है वन फोर्टी थ्री पे, है ना। तो 143 आपका आंसर बन जाएगा इस केस में। इसके बाद इसके लिए अल्फा कितना आएगा, तो यहाँ वैल्यू डाल दो eight sine one forty three ten plus eight cos one forty three, ये हो जाएगा eight into three by five ten minus eight into four by five, मतलब यहाँ माइनस आ जाएगा। सॉल्व करो तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर अपॉन पचास माइनस बत्तीस सोलह, तो इसको काटोगे आठ से तो three by four by just a minute अठारह आएगा, सॉरी सॉरी अठारह आएगा ना, तो ये कट जाएगा फोर बाई थ्री है ना, ये आएगा ट्वेंटी फोर अपॉन पचास माइनस बत्तीस यानी कि ट्वेंटी फोर बाई एटीन यानी कि four by three, tan inverse four by three कितना होता है फिफ्टी थ्री। ओके, तो आपका फर्स्ट और फोर्थ यहां बन जाएगा। सिंपली मैक्सिमम मिनिमम कंसेप्ट से सॉल्व करना था इसको। आगे बढ़ते हैं हमारे सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक्स और ए वाई इक्वेशन गिवन है, आपको इसमें पैरामीटर बताने हैं एक्सेलरेशन और वेलोसिटी के। डिफरेंशिएशन करोगे तो वी वाई कितना हो जाएगा, u zero, sorry t का तो वन होता है ना, one minus zero a two t minus two, तो ये जाएगा u plus two a t minus two, ये तो वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा जीरो प्लस टू ए। तो बोल रहे हैं acceleration of particle two a है, दो सेकंड पे पार्टिकल ओरिजिन पे होगा, ये चेक करना है, तो देख लो एक बार, u two minus two plus a two minus two का स्क्वायर, बिल्कुल सही बात है, जीरो आ रहा है, तो पार्टिकल ओरिजिन पे होगा, वाई जीरो मतलब ओरिजिन ही होता है क्योंकि वाई एक्सिस के अलोंग ही चल रहा है। इनिशियल वेलोसिटी पूछा है टी बराबर जीरो पे, इनिशियल वेलोसिटी क्या आ जाएगी, V Y T बराबर जीरो पे आएगा आपके पास u plus two a zero minus two, तो आएगा zero minus four a, u minus four a, तो ये गलत हो जाएगा। तो सिक्स का हो जाएगा थ्री और फोर, इसमें कोई कंफ्यूजन? बच्चों आते हैं हम हमारे सेवंथ क्वेश्चन पे। सेवंथ क्वेश्चन में आपको बोला है कि अगर एयर रेजिस्टेंस को नेग्लेक्ट नहीं करें और ये अपोजिट डायरेक्शन में है एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी के, ठीक है, a body of mass m is projected. तो देखो हमें कंपैरिजन करना है बेसिकली दो पाथ में, है ना। एक पाथ तो कब के लिए है, जब आपने ऑब्जेक्ट को फेंका और एयर रेजिस्टेंस नहीं था, है ना, तो इस केस में ये हम एक्सेसेस बनाते हैं इसमें। तो जब रेजिस्टेंस नहीं था तब के केस में ये एंगल थीटा टू और ये एंगल है फाई वन, है ना, फिर ये एंगल है थीटा वन और इधर एंगल है फाई वन। तो रेजिस्टेंस नहीं है, है ना, ये फिगर मान लेते हैं व्हेन एयर रेजिस्टेंस जीरो, जब एयर रेजिस्टेंस जीरो है तो उस केस में देखो कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी सेम रहेंगे, है ना, जितना इसका एक्स कंपोनेंट रहेगा उतना ही वाई कंपोनेंट भी रहेगा। तो देखो वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट जितना पहले था उतना ही अब भी रहेगा, ये vx और ये vy, ठीक है। तो इस केस में जब vx डैश मान लो इनको, है ना, तो vx डैश vx के बराबर, vy डैश vy के बराबर, इट मीन्स क्या हो जाएगा, थीटा टू जो है वो थीटा वन के बराबर और फाई टू जो है वो फाई वन के बराबर है। ये केस तो तभी जब एयर रेजिस्टेंस कंसिडर नहीं किया, जब आप कर रहे हो, है ना, तो कर रहे हो तो देखो जो कंपोनेंट आएगा vx डैश वो लेस देन आएगा vx से, और vy उसको तो ये कोई अफेक्ट नहीं करेगा, है ना। अब जो देखो यहां से आपके एंगल्स देखते हैं, तो इस केस में ये थीटा वन एंगल और ये फाई वन एंगल, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं देखता हूं तो y कंपोनेंट तो एज इट इज है, बट x कंपोनेंट कम हो रहा है। X कंपोनेंट के कम होने से जो नेट वेलोसिटी है y कंपोनेंट की तरफ शिफ्ट हो जाएगी ना, इसका मतलब थीटा वन घटेगा और थीटा वन अगर घटेगा तो फाई वन बढ़ जाएगा, ठीक है। अब देखो x कंपोनेंट कम भी हो रहा है साथ में, x कंपोनेंट कम होने से रेंज जो है वो कम हो जाएगी, क्योंकि रेंज जो है वो x कंपोनेंट डिसाइड करता है। देखो r is u x t half a x t square, तो ये जो हवा का रेजिस्टेंस है ये रिटार्डेशन प्रोवाइड कर रहा है, तो रेंज घटेगी, है ना। ये तीन ऑप्शन तो आ गए। क्या टाइम ऑफ फ्लाइट पर फर्क पड़ता है क्या? बिल्कुल नहीं पड़ता। देखो t बराबर क्या होता है, two u y by g. Y component को अफेक्ट नहीं कर रहा है रेजिस्टेंस, इसलिए टाइम ऑफ फ्लाइट सेम रहेगा। ओके बेटा, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है ना। आगे बढ़ते हैं।
एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट दिया हुआ है जो ग्राउंड से 40 रूट टू स्पीड से फेंका गया है, दो सेकंड बाद आपके उसमें कंपैरिजन करना है। तो देखो 40 रूट टू फोर्टी फाइव डिग्री पे है, तो इसका एक्स कंपोनेंट क्या आएगा 40, वाई कंपोनेंट कितना आएगा 40। ये बोल रहे हैं दो सेकंड बाद इसका हाइट, वेलोसिटी का एंगल, वर्टिकल कंपोनेंट, डिस्प्लेसमेंट, बिल्कुल जनरल चीजें इसमें बतानी है। तो एक बार देखो दो सेकंड बाद हम इसमें मान लेते हैं कि दो सेकंड बाद ऑब्जेक्ट यहां तक आया होगा। ये एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट, ये इसकी हाइट है ना, और डिस्प्लेसमेंट ये होता है बेटा, ये डिस्प्लेसमेंट और ये इसका एक्स डायरेक्शन, ठीक है। अब देखो इसमें है ना आपको सॉल्व करना है, तो सबसे पहले vx क्या हो जाएगा, ux plus axt। X direction में तो कोई एक्सेलरेशन या रिटार्डेशन नहीं है, इसलिए x कंपोनेंट सेम रहेगा। Y कंपोनेंट 40 माइनस का 10, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है ना 20। तो वेलोसिटी जो है उसका एंगल कहां से पूछा है बेटा, वर्टिकल से, तो वर्टिकल से एंगल ये थीटा डैश बताना है, तो theta dash tan theta dash क्या हो जाएगा मेरे पास, vx by vy, vx कितना है 40 बाई 20 यानी कि 2, तो tan इनवर्स क्या आ जाएगा 2, तो मेरा एंगल तो सही आ रहा है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट के लिए मुझे x और y बताना पड़ेगा, वर्टिकल कंपोनेंट वेलोसिटी का 20 है, भी सही है। पार्टिकल की हाइट बतानी है, तो हाइट मतलब y कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, u y t minus half g t square, forty into two half ten two का स्क्वायर कितना हो जाएगा 80 माइनस बीस, साठ मीटर। बिल्कुल सही बात है बेटा, 60 मीटर हाइट हो जाएगी। डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड देखो, डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, पहले एक्स कंपोनेंट बताते हैं इसमें, एक्स क्या हो जाएगा u x into t, forty into two eighty. अब डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालोगे, x square plus y square, eighty square plus sixty square, that is hundred metre. तो चारों ऑप्शन सही है मेरे एट्थ के, 1 2 3 4, इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा है ना, बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट पे आपका क्वेश्चन था, चार ऑप्शन इसके सही है। अगला आता है नाइन्थ क्वेश्चन, ओके। नाइन्थ में देखो आपको यहाँ पे एक पार्टिकल दिया है 1 केजी मास का, प्रोजेक्ट किया है वेलोसिटी रूट ट्वेंटी से, strike on the same level at distance root three metre. देखो रूट थ्री पे आपका ये पार्टिकल जो हिट करता है ना, ट्वेंटी, रूट ट्वेंटी की स्पीड से फेंका गया, मतलब इसकी रेंज कितनी है, रेंज जो है वो होती है u square sine two theta by g, है ना। ये है रूट थ्री रूट ऑफ ट्वेंटी का square sine two theta by g, है ना। जी की वैल्यू कितनी होती है वो वैल्यू डाल दो यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा 20 से 2, रू आएगा रूट थ्री बाई टू बराबर sine theta, sine two theta. अब साइन टू थीटा इसका मतलब कितना होना चाहिए, या तो 60 हो सकता है या 120 हो सकता है, क्योंकि दोनों वैल्यू आती है। इसका मतलब थीटा की वैल्यू मेरे पास दो पॉसिबल है, तो 30 डिग्री या 60 डिग्री। ओके, अब ये बोल रहे हैं कि मैक्सिमम हाइट क्या हो, देखो दो एंगल है ना तो दो पॉसिबिलिटी आएगी हर ऑप्शन में ना। अब यहाँ पे इन्होंने जो जो हमसे पूछा उसको चेक करते हैं। पहले बोल रहे हैं मैक्सिमम हाइट है ना, एक बार मैं 30 डिग्री के लिए मान के चलता हूं कि अगर 30 डिग्री हुआ तो क्या होगा, तो एच कितना हो जाएगा U square sine square 30 degree by G. U square कितना है 20, वन बाई फोर बाई टेन, कितना हो जाएगा 0.5 मीटर। ठीक है, रेंज कितनी आएगी, रेंज तो रूट थ्री आएगी, सही। टाइम पूछ लेते हैं, है ना, टाइम बताते हैं एक बार। टाइम आएगा two U sine theta by G, कितना हो जाएगा two root twenty one by two ten, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन रूट फाइव। ठीक है, ये तो आ गया टाइम। और मिनिमम स्पीड क्या आएगी, मिनिमम स्पीड आएगी एक्स कंपोनेंट, क्या हो जाएगा u cos theta root twenty root three by two root fifteen, है ना भाई, चार से कटेगा पांच बार, ठीक आ जाएगा रूट फिफ्टीन आ जाएगा इसका। तो, तो देखो ये बोल रहे हैं कि वेलोसिटी की मिनिमम वैल्यू रूट फिफ्टीन हो सकती है, बिल्कुल सही बात है। हाइट पॉइंट फाइव तो हो सकती है, पॉइंट टू फाइव का भी चेक करेंगे, सिक्सटी पे हो सकती होगी, है ना, एक बार देखना पड़ेगा वो। और angle of projection can be sixty, बिल्कुल सही बात है, दो वैल्यू आ रही है तो सिक्सटी भी उसमें पॉसिबल है। अभी बाकी सिक्सटी के लिए चेक करना पड़ेगा। तो हाइट, अब थीटा की वैल्यू अगर सिक्सटी हो तो क्या होगा, तो you square यानी कि ट्वेंटी, साइन स्क्वायर थीटा यानी कि थ्री बाई फोर, रुको हाइट में यहाँ टू जी आएगा ना, जस्ट ए मिनट, तो ये पॉइंट टू फाइव आएगा, ओके, तो पॉइंट टू फाइव आएगा तो पॉइंट टू फाइव भी पॉसिबल तो है। और अब यहाँ पे तो ये आ रहा पॉइंट सेवन फाइव, टाइम कितना आ जाएगा two U sine sixty by G, तो two root twenty root three by two by G कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई फाइव, तो रूट थ्री बाई फाइव यानी कि ये देखो ये आ गया, मतलब चार ऑप्शन पॉसिबल है। ये का टाइम कब आएगा, ये आएगा बेटा आपका, ये पॉसिबिलिटी आएगी थीटा बराबर सिक्सटी पे, है ना, ये दोनों पॉसिबिलिटी आएगी थीटा बराबर थर्टी डिग्री पर, और, और ये तो एक थीटा आ ही रहा है, तो ये आपका ऑप्शन बन गया, मतलब दोनों पॉसिबिलिटीज के लिए आपको इसमें चेक करना था नाइन्थ क्वेश्चन में। ओके, आगे बढ़ते हैं हम हमारे टेंथ क्वेश्चन पे, एक बार इसे नोट करें बेटा।
टेंथ क्वेश्चन में आपको एक वीएक्स ग्राफ दिया हुआ है, वीटी ग्राफ दिया हुआ है, और वीटी ग्राफ के लिए आपको इस तरह से कुछ ऑप्शंस पूछे गए। पहले पूछा है कांस्टेंट एक्सेलरेशन है क्या, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन का स्लोप कांस्टेंट है, इसका मतलब कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। पार्टिकल नेवर टर्न्ड आउट, देखो जितना पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट आया उतना ही 20 सेकंड में नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट भी आया, है ना, मतलब पॉजिटिव गया, फिर t बराबर जीरो तक पे चलना शुरू किया, t बराबर 10 पे वो यहाँ पे आया, t बराबर 20 पे उसने जितना भी पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट लिया वो सब कैंसिल कर दिया 20 तक। इसके बाद क्या होगा, अब ये पीछे गया तो 20 सेकंड के बाद इसका डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव होगा। और ये बोल रहे क्या है, कभी नहीं मुड़ रहा है, बिल्कुल मुड़ रहा है, ये ऑप्शन तो गलत हो गया ना, कब मुड़ रहा है, t बराबर 10 पे मुड़ रहा है, ठीक है, गलत। पार्टिकल है जीरो डिस्प्लेसमेंट, जीरो डिस्प्लेसमेंट नहीं है, ओवरऑल इसका डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव है, ये भी गलत। Average speed zero to ten is same as average speed in interval ten to twenty. देखो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा, वीटी ग्राफ का एरिया फाइव फिफ्टी सॉरी, और ये भी एरिया कितना है 50, तो शुरू के 10 सेकंड में भी 50, अगले 10 सेकंड में 50, 50 आगे गया और 50 पीछे आया, तो एवरेज स्पीड तो सेम आएगी ना, 50 बाई 10, तो फर्स्ट और फोर्थ इसका करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा। ओके बच्चों, ये आपका एमसीक्यूज वाला ऑप्शन जो सेक्शन जो है कंप्लीट होता है। ओके, आते हैं हम हमारे इंटीजर न्यूमेरिकल वैल्यू पार्ट पे। तो अब इस केस में आपको लिफ्ट जो है वो दी गई है और ये लिफ्ट जो है वो डिसेंड करती है, तो आपको इसमें यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन किस तरह से होगा वो बताना है ना। तो lift is descending with uniform acceleration to measure acceleration a person in the lift drop a coin at the moment when lift was descending with 6 feet per second, ठीक है, coin is 5 feet above. देखो इसमें ध्यान से समझना क्या करा इसमें, जब लिफ्ट की स्पीड 6 फीट पर सेकेंड थी डाउनवर्ड you, तब उसने 5 फीट की हाइट से एक कॉइन को ड्रॉप किया, मतलब रिलेटिव वेलोसिटी जीरो है, ध्यान रखना रिलेटिव वेलोसिटी जीरो है ना, और ये एक सेकेंड बाद लिफ्ट के फ्लोर से स्ट्राइक करता है, मतलब मैं रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो एक सेकेंड में कॉइन ने लिफ्ट के फ्लोर के रिलेटिव कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया, 5 फीट। तो 5, ध्यान रखना फीट में लिखना है, है ना, अब डेटा सब फीट में चल रहा है। You relative क्या है, जीरो, क्योंकि आपने ड्रॉप किया है, एक सेकेंड यहां रख दो वैल्यू हाफ। ए रिलेटिव क्या हो जाएगा, ए रिलेटिव देखो लिफ्ट आ रही है ए एक्सेलरेशन से नीचे, है ना, डिसेंडिंग विद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बोला है ना, तो लिफ्ट का एक्सेलरेशन मान लिया ए, कॉइन आ रहा है जी से, तो देखो 5 मीटर कवर करवाना है, कौन सपोर्ट कर रहा है 5 मीटर कवर, कौन, जी की वजह से तो 5 मीटर कवर कर रहा है। ये जो लिफ्ट का डाउनवर्ड एक्सेलरेशन तो फ्लोर को नीचे खींचेगा, फ्लोर तो दूर जा रहा है ना उस ए एक्सेलरेशन से, इसका मतलब जो पास लाने का काम कर रहा है फ्लोर के वो कौन है, जी।
फ्लोर को दूर ले जाने का काम कर रहा है ए, तो ये तो नेगेटिव काम कर रहा है ना। हम चाहते हैं कि ऑब्जेक्ट फ्लोर से मिले, इसमें सपोर्ट कर रहा है जी और ए कर रहा है अपोज, तो जो सपोर्ट करता है पॉजिटिव, जो अपोज करता है वो नेगेटिव, ठीक है। और टाइम वन का स्क्वायर, तो ये वैल्यू फाइव हाफ जी की वैल्यू thirty two minus A one, ठीक है, कितना हो जाएगा बेटा, ए बराबर ट्वेंटी टू, ये ट्वेंटी टू फीट में है, है ना, twenty two feet per second square, तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन हो जाएगा, वैल्यू आएगी ट्वेंटी टू। कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है सेकेंड क्वेश्चन, एक अच्छा क्वेश्चन है सेकेंड क्वेश्चन, है ना, थोड़ा सा इसमें बल्ब की जो इमेज बन रही है, बल्ब से इमेज बन रही है, वो काम में ली गई है। देखो कंसेप्ट क्या कह रहा है कि आपने वो बॉल को फेंका, वो बॉल इस तरह की ट्रेजेक्टरी कवर करती है, जहां वो गिरती है ना वहां पे एक बल्ब है, ये है ना, ये जो है ये क्या है, एक बल्ब। तो अब इस केस में यहां पे आपने एक बल्ब लगा दिया, अब ये बल्ब रोशनी हर तरफ फेंक रहा है, तो जब ऑब्जेक्ट यहां कहीं रहेगा इसकी रोशनी ऐसे ही निकलते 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 यहां पे एक शेडो बना देगी। ये पूछ रहे हैं कि शेडो की हाइट टाइम के साथ कैसे चेंज होगी, है ना। अब देखो शेडो यानी कि छाया जो बनेगी उसकी हाइट हमें बतानी है, एच हाइट ये रही। तो मैं ऐसा करता हूं, इसका कोऑर्डिनेट मान लेता हूं वाई, ये कोऑर्डिनेट मान लेता हूं एक्स, और ये क्या है अपने पास एल, और ये क्या है एल माइनस एक्स। तो देखो ये थीटा देश मान लेते हैं। अब इसमें अगर हम सिमेट्री ऑफ ट्रायंगल देखें तो दो ट्रायंगल बन रहे हैं मेरे पास, एक तो ये बन रहा है, है ना, और एक बड़ा ट्रायंगल बन रहा है ये वाला। तो देखो ये हाइट क्या है एच, ये हाइट क्या है एल, ये क्या है वाई, और ये क्या है एल माइनस एक्स। तो सिमेट्री कहती है कि y upon L minus x is h upon L, तो h क्या हो जाएगा L Y L minus x, ठीक है। तो इससे h आएगा आपके पास y one minus x by L। एक बार देखते हैं, इसमें आपको L distance दूर ये गिरता है, है ना, मिनिमम पॉसिबल वेलोसिटी। देखो मिनिमम पॉसिबल वेलोसिटी से आपने फेंका है, इसका मतलब आपने रेंज मिनिमम पॉसिबल वेलोसिटी से फेंकते हुए, है ना, L distance दूर फेंका है, तो ये L क्या है, मैक्सिमम रेंज है ना। तो मैक्सिमम रेंज के केस में R max क्या आ रहा है आपके पास, u square sine two into forty five by g, that is L। तो इसका मतलब u क्या आएगा, रूट ऑफ जी एल। अब इसमें x कंपोनेंट क्या हो जाएगा, मतलब आपने फेंका कितने पे, आपने थीटा को 45 डिग्री रखना ही पड़ेगा, तभी तो आप मिनिमम स्पीड रखते हुए मैक्सिमम डिस्टेंस पे फेंक सकते हो, है ना। मिनिमम स्पीड रखते हुए मैक्सिमम डिस्टेंस पे कब फेंकेंगे, जब थीटा 45 होगा। तो आपने थीटा 45 रख दिया तो x कंपोनेंट कितना आ जाएगा, u by root two, यानी कि root of G L by two. U Y भी कितना आएगा, u by root two root of G L by two. अब इससे x की वैल्यू क्या आएगी, root G L by two into T, Y क्या हो जाएगा, root of G L by two T minus of half G T square, ठीक है। अब देखो root of G L by two तो आ रहा आंसर में ना, एक बार यहाँ वैल्यू पुट करता हूं मैं, तो ये क्या आ जाएगा, देखो इसमें y की वैल्यू रखेंगे root of G L by two T minus of half G T square one minus root of G L by two T X by L. अब इसमें ऐसा करता हूं root G L by two T को कॉमन ले लेता हूं, है ना, तो मैं कैलकुलेशन थोड़ी सी यहां कर देता हूं एक बार, है ना, root of G L by two T को कॉमन ले लिया, ठीक है, मतलब फैक्टर कॉमन ले लिया। यहां क्या बचेगा, वन माइनस वन माइनस का देखो हाफ रूट टू बाहर लिया ना मैंने, तो इधर बच जाएगा रूट टू, रूट जी एक टी बच जाएगा, एल बाहर लिया तो एल डिवाइड में आ जाएगा और टू, है ना। इसमें भी आप एल को डिवाइड करोगे तो वन माइनस, देखो इसमें से एल डिवाइड करोगे ना तो क्या आ जाएगा, root of G, sorry one minus G upon two L T. तो देखो ये ब्रैकेट से ये ब्रैकेट खत्म, क्या बचा मेरे पास, T root G L by two. तो इसको आप थोड़ा सा सॉल्व करेंगे ऐसे अपन, T root G L by two, ये तो आ ही गया, लेकिन आ, आगे तो कुछ नहीं आ रहा है, वन आ रहा है ना, तो वन को मैं ऐसे कर दूं थ्री बाई थ्री। अब ये क्या है, ये है मेरे पास आंसर एन की वैल्यू, तो एन कितना आएगा, थ्री। तो आपको हाइट का फंक्शन बताना है कि जब ये ऑब्जेक्ट यहां से यहां तक ऐसे आएगा तो बल्ब से जो रोशनी मिलेगी उसकी वजह से वो ऑब्जेक्ट की कोई छाया बनेगी, वो छाया ग्राउंड से कितना ऊपर रहेगी वो आपको टाइम के फंक्शन में बताना है। कोई कंफ्यूजन इसमें? ओके चलो, ये अपना सेकंड क्वेश्चन होता है, नोट करें एक बार इसको। आता है थर्ड। थर्ड में देखो आपको यहां पर एक वीएस ग्राफ दिया हुआ है मोशन का, time needed for motorcycle to reach 120। अब देखो 120 तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। सबसे पहले दो पार्ट में इसको ब्रेक करते हैं, एक तो पहला पार्ट है ना, तो 0 टू 60 मीटर का जो पार्ट है, एक बार पहले इसको सॉल्व करते हैं। V की इक्वेशन क्या आएगी, y equals to M X plus C के हिसाब से इंटरसेक्शन है 3 प्लस स्लोप कितना है 15 minus three by sixty into S, तो ये कितना हो जाएगा s by five plus three v। V क्या होता है ds by D T, ठीक है, तो ये हो जाएगा D S upon S plus fifteen D T by five, integrate कर दो तो L N S plus fifteen क्या जीरो से सिक्सटी टी बाई फाइव, तो क्या हो जाएगा L N sixty plus fifteen minus of L N zero plus fifteen बराबर T one, T one time मान लेते हैं इसको, है ना, टी वन बाई फाइव, तो L N seventy five by five fifteen, तो टी वन कितना हो जाएगा five L N five, L N five कितना दिया आपको वन पॉइंट सिक्स, तो फाइव इंटू वन पॉइंट सिक्स कितना हो जाएगा आठ, हो गया। अब जो दूसरा टाइम है वो है सिक्सटी से one twenty, sixty to one twenty, sixty to one twenty आने में कितना टाइम लगेगा, कांस्टेंट स्पीड है ना फिफ्टीन, तो ये तो डायरेक्ट निकाल लो टी टू टाइम, तो वन ट्वेंटी, सिक्सटी से वन ट्वेंटी, टोटल सिक्सटी का डिस्प्लेसमेंट आया, फिफ्टीन की स्पीड है, चार सेकंड ये लग जाएंगे, तो टोटल टाइम क्या आएगा T one plus T two, आठ प्लस चार बराबर बारह। कोई कंफ्यूजन इसमें? ये हो जाएगा थर्ड का आंसर ट्वेल्व। ओके, आते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको देखो एक अच्छा क्वेश्चन है टू डी में, है ना, टू डी मोशन के लिए। एक पार्टिकल जो है वो इनिशियली एक फिक्स पॉइंट ओ से सोलह मीटर दूर है, फिर ये पार्टिकल P जो है वो मूव करता है जिसकी वेलोसिटी में दो कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट तो फिक्स है आई कैप, लेकिन दूसरा कंपोनेंट जो है वो स्पीड तो फिक्स है फाइव, बट उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, है ना। PO is unit vector from P to O at any time, initially PO is perpendicular to I। तो देखो थोड़ा सा यहां सिचुएशन ड्रॉ करते हैं। इस केस में पार्टिकल मान लेता हूं मैं यहां पे, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है थ्री आई, ओ पॉइंट यहां पे है, t बराबर जीरो पे मैं इसको मान लेता हूं, तो फाइव इधर आएगा ना भाई, P position, अच्छा P position fix नहीं है, P for particle है, जहां पार्टिकल होगा वहीं P point डाल देंगे। अब इस वेलोसिटी की वजह से कुछ टाइम बाद पार्टिकल कैसे मूव करेगा, ऐसे मूव करेगा। अब ये यहां आ गया, जैसे ये यहां आया, अब देखना ध्यान से इसको, इसमें x कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी क्या है, x कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी तो है थ्री, एक P से हो, P point अब इसी को बोलना है, बोला था ना मैंने, ये फाइव। अब इसमें इनिशियल डिस्टेंस जो सिक्सटीन है उसको कम करने का काम कौन करेगा, ये फाइव, लेकिन ये थ्री का एक कंपोनेंट अपोज भी तो कर रहा है। इसका मतलब five minus three cos theta, ये वो वेलोसिटी है जो इस सिक्सटीन को कम कर रही है, है ना, मतलब कि D R by D T.
तो डी आर बराबर क्या हो जाएगा, 5 minus three cos theta dot D T. कितना कवर करवाना है, 0 से 16, है ना, और ये 0 से टी। अब एक दूसरी चीज देखो, इस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में आप अगर देखेंगे तो एक्स डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट आगे जा रहा है। शुरुआत में चलो मैंने इसको एक्स में मान लिया, पॉइंट भी एक्स में, तो पूरे मोशन के बाद ऑब्जेक्ट थोड़ा बहुत आगे गया, लेकिन वापस ये पीछे भी आना चाहिए ना। इसका मतलब इसका कंप्लीट एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाना चाहिए, जीरो। तो देखो इसको एक्स में ये एक कंपोनेंट जो है, इसका भी एक कंपोनेंट ले लो पीछे 5 कॉस थीटा। तो इसका मतलब dx by D T ये क्या हो जाएगा, 3 minus of 5 cos theta. ये, ये जो डिस्प्लेसमेंट है कॉस थीटा, ये तो वेलोसिटी ऑफ का x component 3 minus 5 cos theta, लेकिन हमें पता है अल्टीमेटली एक्स डायरेक्शन में इनिशियल कोऑर्डिनेट 0 था और फाइनल कोऑर्डिनेट भी 0 आना चाहिए, तो 0 से 0, 0 से t, इसका मतलब 0 बराबर 3t 5 of cos theta dot D T. तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आएगा integration 5 cos theta D T बराबर 3t। अब ये वैल्यू को सॉल्व नहीं करना है, इसको एज इट इज यहां पुट करना है। तो देखो ये क्या है, 16 5 t minus integration of 3 cos theta D T, है ना। अब इसमें से ऐसा करो आप 5 को हटा दो, केवल कॉस थीटा रख लो, है ना। तो कॉस थीटा ये क्या जाएगा थ्री टी बाई फाइव। तो यहां से भी आप क्या लिखोगे, five t minus three cos theta d t. अब इस पूरी वैल्यू को रिप्लेस कर दो, five t minus three t by five बराबर सिक्सटीन। तो कितना आएगा बेटा, ये आएगा पच्चीस माइनस नौ सोलह टी। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा सोलह बराबर पच्चीस टी माइनस नौ टी बटा पांच। तो टी कितना आ जाएगा इसमें, पांच सेकंड। मतलब पांच सेकंड लगेंगे ऑब्जेक्ट को वापस ओ तक आने में। इसमें ध्यान रखना वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, है ना, उसका मैग्नीट्यूड भी वन कांस्टेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कंपोनेंट वेरिएबल है, फाइव वाला कंपोनेंट वेरिएबल हमेशा जे कैप में नहीं है ना, तो इस तरह से ऑब्जेक्ट यूं पाथ करते करते वहां पहुंचेगा। ओके बेटा, ये आ गया अपना फोर्थ के बाद आते हैं फिफ्थ पे। फिफ्थ में आपको एक वीएस ग्राफ दिया हुआ है, एक्सेलरेशन आपको बताना है एट s इक्वल्स टू फिफ्टी। तो देखो s इक्वल्स टू फिफ्टी पे यहां कहीं ये रहेगा, तो 50 पे वेलोसिटी की वैल्यू कितनी रहेगी, 20। भाई 100 पे 40 हुई तो 50 पे 20 होगी, और इसका v dv by ds ये होता है एक्सेलरेशन, वैल्यू 50 है। स्लोप कितना हो जाएगा 40 बाई 100, तो कितना आएगा बेटा 8 आ जाएगा। तो एक्सेलरेशन कितना आएगा 8। और लास्ट क्वेश्चन है ना, सिक्स पार्टिकल जो है वो रेगुलर हेक्सागन पे है, उन पे of side 6 meter move at constant speed 4 meter per second, particle maintain direction towards particle next corner। ये अपन ने एक ट्रायंगल वाला क्वेश्चन किया था ना, बिल्कुल वैसे ही अब हेक्सागन के लिए बस ये रेगुलर हेक्सागन। अब यहां पे आपको पार्टिकल्स दिए हुए, ये एक v, इसकी भी स्पीड v, सबकी स्पीड v, सब अगले वाले पार्टिकल को चेस कर रहे हैं ऐसे। तो वापस वही कि ये इस कॉर्नर पे नहीं आएगा, ये चेस कर रहे हैं तो जैसे ही थोड़ा सा आगे जाएगा ये अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगा, ये चेंज करेगा तो वो भी चेंज करेगा, सब चेंज करेंगे। अल्टीमेटली क्या होगा, ये सारे के सारे इधर सेंटर्स पे आके मिल जाएंगे, सेंटर्स पे आके मिल जाएंगे। तो किसी भी इंस्टेंट पे हमेशा जब आप इनके कॉर्नर्स को मिलाओगे तो एक रेगुलर हेक्सागन ही बनेगा, तो हमेशा रिलेटिव वेलोसिटी सेम आएगी। तो यहां पे देखो वो वेलोसिटी जो इनको पास लाने का काम कर रही है वो कौन सी, हेक्सागन का अंदर का एंगल 120 होता है, बाहर का कितना हो जाएगा 60। तो क्या आएगा v minus of v cos 60, ये है रिलेटिव स्पीड, है ना। आ, इसको टाइम से मल्टीप्लाई कर दूं तो कितना आ जाएगा L, रिलेटिव सेपरेशन तो इतने कवर होगा ना, तो v minus v by two, t बराबर L, t बराबर two L by v, two six by four, तीन सेकेंड, तो तीन सेकेंड अपना आंसर इसमें बन रहा है। कोई कंफ्यूजन बेटा? तो इस तरह से आपका ये JEE DCM सीरीज का जो पहला पेपर था, इसमें पहला पेपर था JEE का, टॉपिक हमने कवर किया vector 1D 2D relative motion. तो I hope आपने अपने सारे कंसेप्ट अच्छे से यहाँ अप्लाई किए होंगे और आपका पेपर काफी अच्छा ही गया होगा। जो भी आपको यहाँ पे सीखने को मिला है उसको अपने नोट्स में अपडेट करते रहें, अपने नोट्स को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाते रहें और आने वाले पेपर्स में इसी तरह से तैयारी करते रहें। ओके बच्चों, thank you, all the best.